Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 6th of March 2022। तो गाइस आज है तारीख 6 मार्च 2022 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जैसा कि आज संडे है, संडे में हम लोग कोई भी नया Current Affairs का डिस्कशन नहीं करते हैं। तो क्या करेंगे हम लोग, वीकली कंपाइलेशन को कवर करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा इस चैनल पर हर सप्ताह एक कंपाइलेशन अपलोड होता है। मतलब हमने मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी Current Affairs डिस्कस किए हैं उन सब का रिवीजन हम लोग आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। तो अगेन वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप लोगों के पिछले सप्ताह में कुछ Current Affairs छूटे हैं या को आपने पिछले सप्ताह Current Affairs कवर ही नहीं करे तो इस वीडियो से आपकी काफ़ी सारी चीज़ें कवर हो जाने वाली हैं। और एक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को यहाँ पर और देना चाहूँगा। आपको पता होगा इस चैनल पर मैं काफ़ी लंबे समय से Monthly Compilation भी अपलोड कर रहा था। अब कर रहा था क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जनवरी और फरवरी का कंपाइलेशन मैं अपलोड नहीं कर पाया हूँ, कुछ इशूज़ थे कंटेंट को लेकर जिसकी वजह से वो अपलोड नहीं हो पाया। बट इसकी पीपीटी मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूं जनवरी और फरवरी के Monthly Current Affairs की। लेकिन अब से जो नेक्स्ट महीना होगा तो तब से मैं कंपाइलेशन, जो Monthly Compilation है वो यहाँ पर डाले करूंगा, तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी पिछले दो महीने के कंपाइलेशन छूटे हैं, अदरवाइज पिछले साल के सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये कुछ महीने के कंपाइलेशन ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड हैं, उसको जाकर आप लोग देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना वहां से। साथ ही साथ आप लोग अगर मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर कनेक्ट होकर आप अपनी क्वेरीज को मुझसे पूछ सकते हो। आगे बढ़ते हैं। यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल। हमने बात की है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। आपको पता होगा काफी डिटेल से मैंने इसके बारे में बताया था। इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल आप देख पाओगे, एक्सप्लेन पेज पर काफी डिटेल में ये बताया गया था। तो news क्या है, खबर आप लोग देख पा रहे होंगे। हुआ क्या है, रिसेंटली डीआरडीओ और आईआईटी दिल्ली दोनों ने मिलकर क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन को थोड़ी देर के लिए डेमोन्स्ट्रेट किया, ठीक है। इसको दिखाया, इसको पॉसिबल करके दिखाया है। तो हमारे लिए मेजर इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आखिरकार ये क्वांटम क्यू डिस्ट्रीब्यूशन या फिर क्यूकेडी होता क्या है। तो करंट इशू क्या है ये तो आप लोगों ने अभी समझ लिया, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आर्टिकल दिया गया है, क्लियर हुआ। तो इसको समझने के लिए एक पिक्चर मैंने यूज किया है, आपको पता होगा, आपने पहले पढ़ रखा है इसके बारे में। तो इन दोनों व्यक्ति के नाम हमने क्या रखे थे, एक का नाम था एलिस और एक का नाम है बॉब, ठीक है। मान लो यहाँ पर ये व्यक्ति है, इसका नाम है एलिस, ए लिख देता हूँ, इधर यहाँ पर इसका नाम है बॉब, इधर बी लिख देता हूँ। और अब यहाँ पर क्या सुनना है आपको, ध्यान से देखते रहना। देखो होता क्या है, मान लो जनरली कोई डिफेंस सेक्टर है हमारा, मान लो यहाँ पर दो प्लेन जा रहे हैं, दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं, या फिर यहाँ पर कोई हमारा डिफेंस डेटा हो गया या कोई ऐसा डेटा हो गया, आपस में लोग बातचीत कर रहे हैं, तो उनकी बातचीत बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, या फिर हमारी बातचीत बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जो बातचीत हो रही है उसको एक सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, अब ये क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन क्या करता है ना, इस इस कम्युनिकेशन को और ज़्यादा सिक्योर बना देता है। एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम लोग बात करते हैं नॉर्मल डिस्कशन की। मान लो जैसे कि नॉर्मल अगर बातचीत हो रही है इन दोनों पर्सन के बीच में, एलिस ने यहाँ पर टाइप किया हेलो, ठीक है, और ये जो हेलो है ये यहाँ पर टाइप कर रहा है। और पहले होता क्या है, आपको देख पाओगे नॉर्मल चीज़ों के अंदर आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन देखने को मिलता है। एंड टू एंड इंक्रिप्शन का मतलब यह है, अब इस व्यक्ति ने हेलो टाइप किया, इसके पास ये मैसेज पहुंच गया। अब क्या है यहाँ पर, ये जो मैसेज है ये कोई और पता नहीं लगा पाएगा। यहाँ पर क्या है, एक इंक्रिप्शन देखने को मिलता है। जैसे मान लो इसने हेलो टाइप किया तो ये अपने आप में डॉलर, हैश, थ्री कुछ भी ऐसे सिंबल्स बन के चलेगा इसके पास, ठीक है। तो अब इसके पास ये हेलो तो पहुंच गया, लेकिन वो इस फॉर्म में, सिंबल्स के फॉर्म में पहुंचा है। अब क्या होता है कि इसको डिकोड करने के लिए एक और की प्रोवाइड करवानी होती है। तो ये व्यक्ति करेगा, इसकी की भी देगा, क्योंकि यहाँ पर की के बिना ये डिकोड होगा नहीं, की के बिना पता नहीं चलेगा कि इस सिंबल के अंदर क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर बॉब के पास की भी आएगी। अब देखो यहाँ पर जो मैसेज किया है, इस मैसेज को कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा क्योंकि यहाँ पर इंक्रिप्शन है, ठीक है, कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा आपके, आपने बिल्कुल सिक्योरिटी के साथ बातचीत करी है। लेकिन जब आप की भी दोगे, कोई भी आप एयर के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से जब भी आप लोग की दोगे इसको कि यहाँ पर ले भाई की और की को डाल, उसका पता चल जाएगा मैंने क्या भेजा है। लेकिन जब की रास्ते में जाएगी तो की को भी तो हैक किया जा सकता है। डीआरडीओ का यही कहना है। तो इससे फायदा क्या हुआ, क्योंकि की भी जब यहाँ पर भेजी जाएगी एयर के माध्यम से तो इसको हैक करके की डाल के पता लगाया जा सकता है कि आपने क्या मैसेज किया है। तो इसी फ्लॉ को ठीक करने के लिए क्यूकेडी है। क्यूकेडी क्या करता है, एक सिक्योरिटी के साथ कम्युनिकेशन को यहां पर इनेबल करता है। इसका मतलब क्या है, मतलब जो अभी की भेजी गई है ना, उस की को भी बहुत सिक्योरिटी के साथ भेजा जाएगा। इसी वजह से इसको बोला गया है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब यहां पर की है, की भी बहुत ज्यादा सिक्योरिटी के साथ रहेगी कि उस की को कोई हैक नहीं कर सकता, तो बातचीत तो हैक होगी नहीं, साथ ही साथ की भी हैक नहीं होगी। तो इससे क्या होगा, आपस में कोई बातचीत करेगा तो इससे जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ज्यादा सिक्योर रहेगा। क्लियर हुआ? तो यहां पर आप कह सकते हो एलिस एनकोडर हो गया, बॉब डिकोडर हो गया, इसने कोई मैसेज भेजा, ठीक है। अब मैसेज के साथ जैसे की भेजेगा, की भी यहां पर हैक हो सकती है। बट क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन के क्या होगा, इसके अंदर एक रैंडम तरीके से सीक्रेट की को भेजा जाएगा एक अलग माध्यम से। जब की को हम लोग भेजेंगे बहुत सिक्योरिटी से, तो इसके बाद यहाँ पर ये हैक नहीं हो पाएगी। आपको ध्यान रखना है, इसको हैक करना नामुमकिन है। इसी वजह से क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन को हम लोग बोलते हैं नॉन हैकेबल। तो की जब आएगी इसके पास तो आराम से इस की को डालकर वो मैसेजेस को देख सकता है। यही है हमारा क्यूकेडी। आई होप आपको बहुत सिंपल शब्दों में क्यूकेडी के बारे में समझ में आ चुका होगा। तो क्यूकेडी का यूज क्या है कि सबसे पहली चीज भाई यहाँ पर सिक्योर कम्युनिकेशन होगा, ठीक है। खासकर मान लो डिफेंस सेक्टर के अंदर बातचीत हो रही है, जो कि डिफेंस डेटा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर इन सब चीजों के अंदर जो भी बातचीत हो रही है वो बहुत ज्यादा सिक्योर होगी। इंडियन एजेंसीज के बारे में बात करें, डीआरडीओ ने यहाँ पर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स यहाँ पर चलाए हैं इस टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए। अभी यहाँ पर ये सक्सेसफुली हो चुका है, बट चाइना अभी बहुत ज़्यादा आगे है। हम लोग यहाँ पर अभी इसको आप कह सकते हो फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर केबल से कर रहे हैं काम।
या फिर हम लोग यहाँ पर फोटोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, बट चाइना जो है वो सैटेलाइट के माध्यम से कर रहा है, तो चाइना अभी काफ़ी आगे है। बट क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन का इंपॉर्टेंस क्या है? देखो ये जो टेक्नोलॉजी है अगेन हमारे कम्युनिकेशन नेटवर्क को और ज़्यादा मजबूत बनाएगी। जो हमारा मिलिट्री डेटा होगा, मिलिट्री कम्युनिकेशन होगा, वो बहुत ज़्यादा सिक्योर होगा, कोई हमारी बात का पता लगा नहीं पाएगा, कोई उसको हैक नहीं कर पाएगा। इसमें चैलेंजेस क्या है, परेशानियां में सबसे बड़ी परेशानी है चाइना की ग्रोथ। चाइना इस सेक्टर में बहुत तेजी से आगे बढ़ चुका है। अभी आप कह सकते हो हमने सिर्फ और सिर्फ 100 किलोमीटर के बीच में ये टेस्टिंग करी है क्यूकेडी की। 100 किलोमीटर के बीच में आपने डेटा ट्रांसफर किया तो इसको कोई हैक नहीं कर पाएगा, ठीक है। पहले ये बहुत कम किलोमीटर में था, अब तो 100 किलोमीटर तक पहुंच गए हम लोग, लेकिन चाइना अभी 1200 किलोमीटर तक पहुंच चुका है, ठीक है। और उसके बाद चाइना ने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट किया है, दुनिया भर का इन्वेस्टमेंट इनके इसी सेक्टर के अंदर, इसी डेवलपमेंट के ऊपर आ रहा है। बहुत सारे इन्वेस्टमेंट यहाँ पर चाइना को फेवर कर रहे हैं कि चाइना यहाँ पर इसको आगे बढ़ाए, ठीक है। और आज के टाइम पर चाइना सैटेलाइट के माध्यम से पहुंच चुका है, जिसके बारे में आपको ज़्यादा डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है कि सैटेलाइट के माध्यम से कैसे यहाँ पर ये ट्रांसफर वगैरह हो रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। तो इंडिया को भी यहाँ पर थोड़ा बहुत आगे करने की काफ़ी ज़रूरत है इस, इन कामों को, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए चाइना आ जाता है। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है भारत के अंदर, वो है फंडिंग। हमारे पास प्रॉपर फंडिंग नहीं आ पा रही है इस क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे प्राइवेट गवर्नमेंट सेक्टर यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है वो आ रहा है, बट फिर भी यहाँ पर ऐसा सफिशिएंट अमाउंट नहीं आ रहा है जैसा इन दूसरी कंट्रीज के पास आ रहा है। क्लियर हुआ? तो आपको आई होप क्यूकेडी के बारे में समझ में आ चुका है। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था सी क्यूकम्बर के बारे में। पहली चीज तो क्यूकम्बर क्या होता है, आप देख पाओगे The Hindu का आर्टिकल है। कोस्ट गार्ड ने यहाँ पर क्या हुआ, लाइव सी क्यूकम्बर्स को जब्त किया है। बहुत सारे जो पोचर्स होते हैं इनको पकड़ के, इनका शिकार करके लेके जा रहे थे सी क्यूकम्बर्स को, तो इनको पकड़ा गया और बहुत सारा ये सी क्यूकम्बर पकड़ा गया है, ये ध्यान रखना। देखो यहाँ पर जनरली क्यूकम्बर किसको बोलते हैं हम लोग, खीरे को बोलते हैं। और सी क्यूकम्बर क्या है, एक जानवर है जो कि ओशन के अंदर पाया जाता है, कुछ इस प्रकार से नजर आता है। तो खीरा और क्यूकम्बर एक जैसा लग रहा है ना, इसी वजह से इसको सी क्यूकम्बर बोलते हैं। सी क्यूकम्बर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे मेरीन इकोसिस्टम का। मेरीन इकोसिस्टम मतलब समुद्र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। कैसे इंपॉर्टेंट पार्ट है मैं आपको बता दूं। इसका कोई इतना प्रॉपर शरीर नहीं है, कोई आंखें नहीं है, कोई ब्लड नहीं है, शरीर बहुत ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हो कि सॉफ्ट सा यहाँ पर बॉडी इसकी देखने को मिलती है। और सी क्यूकम्बर की लगभग 1250 नोन प्रजातियां हैं, अलग-अलग प्रजातियां देखने को मिलती हैं। इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है चाइना के अंदर, <laughs> ठीक है, साउथ ईस्ट चाइना के, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड है। ये लोग यहाँ पर इसको खाते हैं, ठीक है, फूड की तरह खाया जाता है, मेडिसिन की तरह खाया जाता है। प्लस यहाँ पर ये एक इंडेंजर्ड प्रजाति है, मतलब कि बहुत कम ही पाई जाती है। तमिलनाडु से लेकर श्रीलंका के बीच में आपको ये देखने को मिलेगा। इसकी स्मगलिंग भी होती है, ठीक है, मतलब गलत तरीके से पकड़ के ले जाना, फिर उसको बेचना, हाई कॉस्ट है इसकी, तो इस प्रकार से स्मगलिंग देखने को मिलती है। तो सी क्यूकम्बर क्या है, ध्यान रखना। सी क्यूकम्बर का रोल क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। सी क्यूकम्बर इनऑर्गेनिक नाइट्रोजन को छोड़ता है, जिससे यहाँ पर आप कह सकते हो जो फ्लोर पर एनिमल्स हैं, ठीक है, जो फ्लोर पर छोटे छोटे एनिमल्स हैं उनकी ग्रोथ होती है। साथ ही साथ यहाँ पर इसका और क्या इंपॉर्टेंट रोल है, जो कोरल रीफ होता है, कोरल रीफ आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा समुद्र के अंदर, ठीक है, कोरल रीफ को प्रोटेक्शन देता है।
क्योंकि जो ये सी क्यूकम्बर है ये एक बाय प्रोडक्ट देता है जिसको हम लोग बोलते हैं कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट एक इंपॉर्टेंट की कंपोनेंट है इनके लिए। तो सी क्यूकम्बर इनकी हेल्थ को मजबूत रखता है। तो मतलब हमारे मैरिन इकोसिस्टम के लिए, हमारे समुद्र के लिए ये जानवर बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस इसके अंदर बहुत सारे केमिकल्स होते हैं। इसमें से एक केमिकल है जिसका नाम है फ्यूकोसिलेटेड ग्लाइकोसेमैग्लिकन, यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा। ये यहाँ पर केमिकल इसके अंदर पाया जाता है, इसकी स्किन में पाया जाता है। और बोला यह जाता है कि ये केमिकल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आर्थराइटिस को ठीक करने के लिए और भी जो जॉइंट प्रॉब्लम्स है उसको ठीक करने के लिए। यूरोप के अंदर लंबे समय सालों से यहाँ पर इस केमिकल का इस्तेमाल हो रहा है, तो वो भी यहाँ पर इस जानवर से मिलता है। प्रोटेक्शन के बारे में बात करें तो यहाँ पर शेड्यूल वन के अंदर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इसको यहाँ पर बोला है कि जो इसका व्यापार होगा वो बिल्कुल बैन रहेगा, इसका व्यापार वगैरह आप नहीं कर सकते क्योंकि पहले से ये जानवर बहुत खतरे में है। ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया, तो बैन वगैरह लगा रखा है इसके ऊपर। और अब इसको प्रोटेक्शन देने के लिए इसके लिए पहला कंजर्वेशन एरिया कहां पर आया आपको ध्यान रखना है। लक्षद्वीप ने दुनिया का पहला कंजर्वेशन एरिया बनाया है सी क्यूकम्बर्स के लिए। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे सी क्यूकम्बर्स कुछ ही एरिया में आपको देखने को मिलेंगे, इधर इधर। तो लक्षद्वीप में यहाँ पर ये एरिया बनाया गया, एक कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने पीएम किसान स्कीम के बारे में जाना था। ये आर्टिकल ऑल इंडिया रेडियो के अंदर कवर किया गया था, जैसा आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो करंट इशू क्या था, 24 फरवरी को थर्ड एनिवर्सरी मनाई गई थी, थर्ड एनिवर्सरी लॉन्च करी गई थी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम की। तो पीएम किसान क्या है, पीएम किसान आपने फुल फॉर्म इसका देख लिया। ये बेसिकली एक central sector direct benefit transfer scheme है, मतलब किसान भाइयों को बैंक अकाउंट में डायरेक्टली कुछ फंड ट्रांसफर किया जाता है। इस स्कीम को लॉन्च किया गया था 24 फरवरी 2019 में और 2018 के दिसंबर से इफेक्टिव हो चुकी थी। और यहाँ पर इसका मेजर मकसद यही है कि फार्मर्स को इनकम सपोर्ट देना। फाइनेंसिंग के बारे में बात करें तो इस स्कीम के अंदर में लगभग छः हज़ार रुपये यहाँ पर सालाना देने के बारे में चर्चा की गई थी और वो जो छः हज़ार रुपये हैं वो फार्मर्स के बैंक अकाउंट में डाला जाएगा दो दो हज़ार करके इंस्टॉलमेंट में। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसका बाद बेनिफिशरीज कौन है यहाँ पर, देखो स्टेट गवर्नमेंट क्या करता है, इन किसानों को, इनकी जो ये बेनिफिशरीज है जिनको ये बेनिफिट मिलना है उनको आइडेंटिफाई करता है। फिर उसके बाद यहाँ पर उन किसानों की जो लिस्ट है वो तैयार करने के बाद केंद्र सरकार के साथ शेयर की जाती है और फिर केंद्र सरकार यहाँ पर वो फंड ट्रांसफर करती है। केंद्र सरकार ऑलरेडी बहुत सारा फंड ट्रांसफर कर चुकी है। फिर भी इस स्कीम में कुछ परेशानियां हैं, चैलेंजेस हैं। सबसे बड़ा चैलेंज है कि भाई प्रॉपर फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पर मिलता नहीं है। दूसरा, यहाँ पर सभी फार्मर्स तक ये सपोर्ट मिल पा रहा है। तीसरा, जो लैंडलेस फार्मर्स है जिनके पास कोई ज़मीन है नहीं उनको यहाँ पर पैसा नहीं मिल पाता है। चौथा, यहाँ पर ये स्कीम अच्छे से लागू ही नहीं हो पा रही है, बहुत सारे इशूज इसके अंदर आते रहते हैं। ये सारे चैलेंजेस हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने जॉर्डन के बारे में डिस्कशन किया था। रिसेंटली यहाँ पर आर्कियोलॉजिस्ट ने 9000 साल पुराना श्राइन फाइंड किया है जॉर्डन डेजर्ट पर। तो जॉर्डन जॉर्डन लोकेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है, तो जॉर्डन के बारे में जरूर ध्यान रखना। जॉर्डन कहां पर स्थित है पहले आपको मैं दिखा देता हूं।
देखो ये आपको जॉर्डन देखने को मिलेगा। कहाँ गया? ये रहा जॉर्डन, ठीक है। इसके आसपास कौन कौन से देश हैं? इधर आपको इसराइल देखने को मिलेगा, ऊपर सीरिया है, इधर इराक आपको देखने को मिलेगा, इधर सऊदी अरेबिया है, इधर इधर आपको इजिप्ट भी देखने को मिलेगा। हालांकि इजिप्ट कोई प्रॉपर यहाँ पर बॉर्डर वगैरह शेयर करता हुआ नहीं नजर आएगा, ठीक है। अभी फिलहाल जॉर्डन के आसपास के देश आप लोगों ने देखे तो जॉर्डन बॉर्डर करता है कौन कौन सी कंट्री से? सऊदी अरेबिया से, इराक से, सीरिया से, इसराइल से, ठीक है। ये ध्यान रखना क्योंकि बॉर्डरिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। प्लस जॉर्डन के पास आपको गल्फ ऑफ अकाबा देखने को मिलेगा। गल्फ ऑफ अकाबा यहां पर है जो कि इजिप्ट और जॉर्डन को अलग अलग मतलब सेपरेट कर देता है, अदरवाइज यहां पर हिस्सा थोड़ा सा जुड़ जाता। तो यहां पर गल्फ ऑफ अकाबा इन दोनों को सेपरेट कर देता है। यहां पर आप लोग देख पाओगे ये रहा गल्फ ऑफ अकाबा जिसके माध्यम से इजिप्ट और जॉर्डन दोनों अलग अलग हो गए। अगर यहाँ ज्वाइंट होता तो ये दोनों कहीं ना कहीं बॉर्डर शेयर कर रहे होते, ठीक है। उसके बाद ज्योग्राफी के बारे में बात करें तो जॉर्डन में सेमी एरिड आपको कंट्री देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद eleventh most populous Arab country है, मतलब अरब देशों में ग्यारहवें नंबर पर आती है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की अगर हम बात करें तो इसकी एक सौ सेकंड रैंक देखने को मिलेगी, मतलब एक सौ दो। बोला जाता है कि यहाँ पर अपर मिडिल इनकम कंट्री है, ठीक है, मतलब आ, आप कह सकते हो मिडिल इनकम जो कंट्रीज होती हैं उससे थोड़ा सा ऊपर देखने को मिल जाएगा। और सेमी एरिड मतलब थोड़ा सा ड्राई एरिया यहाँ पर देखने को मिलता है, सूखा सा एरिया देखने को मिल जाता है। गल्फ ऑफ अकाबा हमने देख लिया है। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में डिस्कशन किया था। ये आप देख पाओगे दो आर्टिकल हैं अलग अलग न्यूज़ में यहाँ पर चर्चा की गई है इस क्रोकोडाइल के बारे में, तो ध्यान रखना क्योंकि जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। जब हम बात करते हैं सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल की तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका साइंटिफिक नेम है क्रोकोडाइलस पोरोसस। ये यहाँ पर वियतनाम, सदर्न चाइना, इन सभी कंट्रीज में देखने को मिल रहा था, बट हुआ क्या रिसेंटली यहाँ पे खत्म हो चुका है, ये एक्सटिंक्ट हो चुका है ये क्रोकोडाइल, इसी वजह से चर्चा में है। एक्सटिंक्ट कैसे हुआ? तो ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, मानव की कुछ ऐसी हरकतें हैं जिसकी वजह से ये प्रजाति खत्म हो गई है। सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में जब हम बात करते हैं तो ये एक अपनी मतलब जितनी भी प्रजातियां हैं, तेईस प्रजातियां, इसमें से सबसे बड़ा स्पीशी यही देखने को मिलता है जिसको हम लोग सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, ये इसको हम लोग सॉल्टी के नाम से भी जानते हैं। सॉल्टी क्यों बोलता है? क्योंकि ये एस्टोरियन क्रोकोडाइल है। इसका मतलब क्या है, इसके नाम से ही पता चल रहा है ये ब्रैकिश वाटर में पाया जाता है। खारा पानी जो होता है ना, जहाँ खारा पानी मतलब आप कह सकते हो ऐसा पानी जिसके अंदर नमकीन है, ठीक है, नमकीन पानी, तो वहां पर ये पाया जाता है, इसकी वजह से इसको सॉल्टी क्रोकोडाइल भी हम लोग बोलते हैं। प्लस यहाँ पर ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है ये ओशन के अंदर बहुत लंबा लंबा डिस्टेंस भी ट्रैवल कर सकता है। आज के टाइम पर जो ये सॉल्टी है ये भारत में आपको तीन जगह देखने को मिलता है। कहाँ कहाँ पर? एक लोकेशन है सुंदरबन, दूसरा है भितरकनिका और तीसरा आपको अंडमान निकोबार आइलैंड देखने को मिलेगा। उसके बाद बताया गया जब हम लोग बात करते हैं भारत के अंदर तो आपको तीन प्रकार के क्रोकोडाइल की प्रजातियां देखने को मिलती हैं, मतलब तीन मतलब क्रोकोडाइल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एक तो आपको यही देखने को मिलेगा जो मैंने आपको बताया, salt water crocodile, Crocodylus porosus. दूसरा यहाँ पर कौन सा है? दूसरा यहाँ पर है मगर क्रोकोडाइल जिसको हम लोग बोलते हैं क्रोकोडाइलस पैलुस्ट्रियस। तीसरा घड़ियाल है जिसको हम लोग बोलते हैं गेवियालिस गंगेटिकस। तो ये सारे साइंटिफिक नेम है।
उसके बाद जो ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, ये Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Brunei, Philippines, Papua New Guinea, Australia, Solomon Islands, इन जगह पर भी पाया जाता है। आईयूसीएन स्टेटस के बारे में जब आप बात करोगे तो नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में है, मतलब कि ये खत्म होने की कगार पर है, मतलब खतरे में है, खतरे के बिल्कुल पास है, तो इसको भी बचाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अगले आर्टिकल में हमने एंडोसल्फान के बारे में डिस्कशन किया था। आप देख पाओगे न्यू इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। केरला सरकार ने अभी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से बोला है कि हम लोग जो भी कंपनसेशन है एंडोसल्फान के विक्टिम्स को वो कंपनसेशन प्रोवाइड करवाएंगे। तो यहाँ पर एक केस हो गया था एंडोसल्फान का, वो क्या था मैं आपको बताता हूँ। देखो एंडोसल्फान क्या है पहले आपको ये समझना होगा। ये बेसिकली एक पेस्टिसाइड है और आप कह सकते हो ये बैंड पेस्टिसाइड है। बैंड मतलब इसका यूज नहीं कर सकते आप। पेस्टिसाइड क्या होता है, जो कि कीटनाशक होता है, यानी कि कीड़ों को मारने के लिए यूज किया जाता है फसलों के अंदर। तो हुआ क्या, एक केस हो चुका था केरला के अंदर, इसका बहुत तगड़ा इस्तेमाल हुआ जिसकी वजह से लोगों की जान चली गई। क्यों? क्योंकि एंडोसल्फान खुद अपने आप में बहुत जहरीला है। एंडोसल्फान की बात करें तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक है। इसका यूज़ हम लोग फसलों में करते हैं। इसका फसलों में यूज़ किया गया कॉटन के लिए, कैश्यू नट्स के लिए, फ्रूट्स, टी, पैडी, टोबैको, इन सब चीज़ों पर यूज़ किया गया। और जब यूज़ किया गया तो फसलों में ये सारा जहर पहुंचा, जिससे इंसानों को बहुत सारी बीमारियां होने लगी, जैसे कि जो सेक्सुअल मैच्योरिटी है उसमें काफ़ी देरी आने लगी, सेंसरी लॉस होने लगा, ब्रेन से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगी, ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही थी। इसी वजह से यहाँ पर केरला सरकार में क्या हुआ था, केरला गवर्नमेंट ने मिड सेवेंटीज़ के आसपास ना इसी एंडोसल्फान का छिड़काव बहुत ज़्यादा कर दिया था। लगभग 4600 हेक्टेयर्स में इस एंडोसल्फान को छिड़का गया, जिसकी वजह से यहाँ पर लोगों ने यहाँ पर लोगों के अंदर ये पहुंचा और लोगों को बहुत ज़्यादा बीमारी हुई, बहुत सारी जानें गई। इसी वजह से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने केरला से बोला कि आप यहाँ पर क्या करो, जो भी विक्टिम्स थे उनको कंपनसेशन दो। आधे लोगों को तो कंपनसेशन दे चुका है केरला, बट अभी यहाँ पर और बाकी लोगों के लिए कंपनसेशन रह गया था, उनको भी अब ये प्रोवाइड करवाएगा। तो ये न्यूज़ थी हमारी, क्लियर हुआ ना। अब यहाँ पर अपनी टेस्टिंग के लिए आप लोग इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो, जैसे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल का साइंटिफिक नेम क्या है, यहाँ पर क्वेश्चंस लगा दिए, इनको अटेम्प्ट करना, इनके आंसर्स अगले ही स्लाइड में दे दिए गए हैं, इनको आप चेक कर सकते हो। चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल बात करता है चेरनोबिल डिजास्टर के बारे में। आपने आज का थंबनेल भी देख लिया होगा। चेरनोबिल डिजास्टर दुनिया का सबसे भयंकर परमाणु हादसा क्या था, हम लोग समझते हैं। देखो अगेन इंडियन एक्सप्रेस के अंदर एक्सप्लेन सेक्शन पर कवर किया गया। क्यों है चर्चा में? चर्चा में इसलिए है क्योंकि अभी रशिया ने इस चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर साइट, यानी जो जगह जहां पर ये धमाका हुआ था, उस पूरी जगह को जब्त कर लिया है रशिया ने, क्योंकि रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है, आपको पता है। तो इसी वॉर के दौरान यहां पर इसको जब्त कर लिया गया। चेरनोबिल डिजास्टर की जब हम बात करते हैं, जो चेरनोबिल ट्रेजेडी है ये बेसिकली हुई थी। और यहां पर पहले मैं आपको एक लोकेशन दिखाता हूं, ये आप देखो लोकेशन। चेरनोबिल कहां पर है? यूक्रेन में है। यूक्रेन आपको ये देश देखने को मिलेगा, ऊपर बेलारूस है, ये यूक्रेन और बेलारूस का बॉर्डर हुआ, यहीं पर चेरनोबिल नामक जगह है, ठीक है, ये चेरनोबिल देखने को मिलेगा। चेरनोबिल से और ऊपर जाओगे तो एक और जगह है प्रिप्यात, है ना। तो एग्जैक्टली अगर हम बात करें जो ये चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये प्रिप्यात में लोकेटेड है।
इसके अंदर विस्फोट हो गया था। कब की बात है? तो अप्रैल 1986 में ये विस्फोट हुआ था। और हुआ क्या था, यहाँ पर ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर है इसके जो फंक्शनिंग है उसमें गड़बड़ी हो गई थी, क्योंकि आपको पता होगा न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर हम लोग यहाँ पर एक फिशन, फिशन वाली रिएक्शन करते हैं। एक फ्यूजन होता है, एक फिशन होता है। काफी डिटेल में मैंने आप लोग को पढ़ा रखा है। नाउ बात करें फिशन की, तो फिशन में यहाँ पर क्या है, यूरेनियम टूटता है, यूरेनियम टूटते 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 ये ब्लास्ट हो गया। इस न्यूक्लियर प्लांट को ठंडा नहीं कर पाया, क्योंकि ठंडा चिलिंग इफेक्ट जो है इसमें यूज नहीं कर पाए हम लोग, चिलिंग इफेक्ट से यहाँ पर ये काम नहीं कर पाया, जिसकी वजह से विस्फोट हो गया। लोकेशन क्या है? चेरनोबिल, यूक्रेन, आपको पता चल चुका है। कौन कौन सी कंट्रीज को नुकसान हुआ? यूक्रेन, बेलारूस और रशिया, तीनों को नुकसान हुआ। क्योंकि यहाँ पर आप लोग जब देखते हो ये, तो एक सेकंड, मैप कहाँ गया, ये रहा मैप। तो यहाँ पर आपको इधर देखोगे तो रशिया मिलेगा, इधर बेलारूस, इधर चेरनोबिल। तो जब ये डिजास्टर हुआ तो ये तीनों ही कंट्रीज काफ़ी बुरी तरह से अफेक्ट हुई थी। यहाँ पे काफ़ी सारा रेडियो एक्टिव वेस्ट निकला, जिसमें से आयोडीन 131 और सेसियम 137 यहाँ पर निकला था। नाउ उसके बाद बात करें, ये चेरनोबिल डिजास्टर कब हुआ था? जब उस समय यूएसएसआर हुआ करता था, मतलब यूक्रेनियन एसएसआर, मतलब यूक्रेनियन सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक, है ना। तो आपको ध्यान रखना है, उस समय यूएसएसआर पूरा, मतलब ये ऐसा देखने को मिलता था, ठीक है, ये ऐसा हुआ करता था पूरा का पूरा। 1991 में यूएसएसआर टूटा, 15 देश बने। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये छठा वाला जो है ये यूक्रेन है, ये यूक्रेन भी अलग एक देश बन चुका था। यहीं पर ये डिजास्टर हुआ, जिसकी वजह से ये कंट्रीज बुरी तरह से अफेक्ट हुई। क्लियर हुआ? सिंपल सा फंडा। आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक और इन्फॉर्मेशन है, देखो अप्रैल में ये धमाका हुआ, इसी की वजह से 2016 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक रिजोल्यूशन अडॉप्ट किया और इन्होंने बोला कि हम लोग 26 अप्रैल को, क्योंकि 1986 में जब ये धमाका हुआ था तो वो एग्जैक्ट तारीख 26 अप्रैल थी, तो यूएनजीए ने बोला कि 26 अप्रैल को हम लोग अब international Chernobyl disaster remembrance day की तरह देखने वाले हैं। क्लियर हुआ? सिंपल सा आर्टिकल था, ध्यान रखना इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के बारे में डिस्कशन किया था। अगेन इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। हुआ क्या, थ्री डी मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी लेकर आई गई है। हमने टारगेट किया है 2025 तक हम लोग 500 इसी प्रकार से एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग को बनाने वाले हैं। तो आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, national strategy for additive manufacturing के अकॉर्डिंग बात करें तो 2025 तक भारत का मेजर मकसद है हम लोग 50 इंडिया स्पेसिफिक टेक्नोलॉजीज को डेवलप करें और अपने नए स्टार्टअप डेवलप करें इसी एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के लिए और 500 नए प्रोडक्ट बनाएं। तो हमें समझना यह है कि आखिरकार ये एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग होती क्या है। पहले आपको ये समझाता हूँ। देखो एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर होता क्या है, कंप्यूटर के अंदर आपने एक डिजाइन, डिजाइन कर लिया, ठीक है, आपने कोई भी प्रोडक्ट को डिजाइन किया। अब उसको डिजाइन करने के बाद आप चाहते हो कि वो हकीकत में एक थ्री डी हमारे पास चीज बनकर निकल कर आ जाए। आपने कुछ भी कंप्यूटर में डिजाइन कर लिया, एक कार हो गया, बिल्डिंग हो गई, कुछ भी डिजाइन कर लिया, तो उसको आप चाहते हो ये हकीकत में मेरे पास हो थ्री डी के शेप में बनकर आ जाए, तो वो कंप्यूटर के साथ यहाँ पर एक मशीन अटैच की जाती है, ठीक है।
एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक अलग से मशीन आती है, स्पेशल मशीन होती है, जो कि क्या करेगी, उस कंप्यूटर वाले प्रिंटेड डिजाइन को क्या करेगी, थ्री डी फॉर्म में कन्वर्ट कर देगी। अब मैं दो वीडियोस दिखा रहा हूं, उसको देखना। ये देखो कंप्यूटर के अंदर मान लो यहाँ पर इन्होंने डिजाइन कर लिया, ऐसा कुछ भी डिजाइन किया जा सकता है। मान लो ये डिजाइन किया गया, अब उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, इस प्रकार से मशीन होगी जो कि इसको एक थ्री डी फॉर्म में डेवलप कर देगी, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, जैसा आप लोग इस पिक्चर में देख पा रहे होंगे। नाउ क्वेश्चन यह है कि कितनी ज़्यादा सक्सेसफुल है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। तो आप यहाँ पर एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, दुनिया भर में ना इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर बहुत सारा पैसा खर्चा जा रहा है। 2019 की अगर हम बात करें तो लगभग 13.8 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिला था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि 2024 तक हम टारगेट रख रहे हैं कि 34.8 बिलियन डॉलर्स तक हम लोग पहुंच जाएंगे इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, मतलब इसके ऊपर जो खर्चा होगा वो इतना होने वाला है। भारत ने भी अपना टारगेट सेट कर लिया कि हम लोग भी भाई 500 नए प्रोडक्ट्स बनाएंगे, नई मशीन्स लगाएंगे, ठीक है, तो हम लोग भी यहाँ पर पैसा कमाएंगे, हमारी भी इकॉनमी ग्रो होती हुई नजर आएगी, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंस क्या है, देखो इंपॉर्टेंस बिल्कुल होगा। हम लोग ये देख रहे हैं, हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि ये बहुत सारा पैसा, लगभग वन बिलियन डॉलर तक का पैसा हमारे जीडीपी के अंदर लाएगा, प्लस लोगों को जॉब्स मिलेंगी, एक लाख नई जॉब्स क्रिएट होती हुई नजर आएंगी, प्लस जो भी टेक्निकल और इकोनॉमिक बैरियर्स हैं वो भी हमारे कम होते हुए नजर आएंगे जब हम लोग एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग की तरफ आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारी कंट्रीज इसमें आगे निकल चुकी हैं, इंडिया थोड़ा सा पीछे है, तो यहाँ पर हम लोग भी आगे आना चाह रहे हैं। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है पी एट आई एयरक्राफ्ट के बारे में। तो The Hindu का आर्टिकल है, अभी नेवी को एक पूरी तरह से तैयार पी एट आई मैरीटाइम एयरक्राफ्ट देने के बारे में चर्चा की गई है। जो एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर है, मतलब एग्जैक्टली मिल चुका है एयरक्राफ्ट, तो एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर कौन है, बोइंग। तो बोइंग ने यहाँ पर इसको बनाया है। बोइंग ने यहाँ पर बारहवां P eight I long range maritime patrol aircraft को डिलीवर कर दिया हमारे इंडियन नेवी को। अब ये जो एयरक्राफ्ट है ये बेसिकली क्या काम करता है, जो मैरीटाइम हमारा जो समुद्र वाला एरिया है वहां पर दस्तक मारने का ये काम करता है। ध्यान रखना, हमारे पास ऑलरेडी काफ़ी सारे एयरक्राफ्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। ये बारहवां नंबर का आया है, इसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अंदर फीचर्स काफ़ी सारे हैं। फीचर्स में जब हम लोग बात करते हैं तो ये लंबे समय तक उड़ सकता है, इसकी जो फ्लाइंग कैपेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा है। एंटी सरफेस वॉरफेयर है, एंटी सबमरीन वॉरफेयर है, मतलब दुश्मन की अगर पनडुब्बी भी नज़र आए तो उस पनडुब्बी को ये हवा में मतलब से टारगेट करके समुद्र में उड़ा सकता है। इसका ये काम है, क्योंकि समुद्र के ऊपर निगरानी रखेगा तो कोई पनडुब्बी है तो उस पनडुब्बी को हिट कर सकता है। प्लस इसके अंदर कम्युनिकेशन का सिस्टम बहुत बेहतरीन है। मान लो दो प्लेन, ये दो प्लेन उड़ रहे हैं, अब दोनों के पायलट अगर आपस में बातचीत कर रहे हैं, अब आपस में बातचीत करेंगे तो कोई इनकी बातचीत को ट्रैक कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर इसमें एक सिक्योरिटी मिल चुकी है, क्योंकि भारत ने यहाँ पर यूएसए के साथ कोमकासा साइन कर रखा है। कोमकासा मतलब होता है communication compatibility and security agreement. तो यूएसए के साथ हमने साइन कर रखा है। इससे क्या होगा, इससे मशीन सेट कर दी जाएगी कोमकासा वाली, इसमें और इसमें एक स्पेशल मशीन होगी जिसमें जब ये दोनों पायलट बातचीत करेंगे तो उसको कोई यहाँ पर मतलब निकाल नहीं पाएगा, ठीक है, उस बात को कोई हैक नहीं कर पाएगा। तो कोमकासा एग्रीमेंट भारत ने किया है यूएसए के साथ। कोमकासा के अलावा हमने और भी वेरियस अग्रीमेंट्स किए हैं, जैसे कि G S O M I A ये 2002 में किया था, लेमुआ 2016 में, उसके बाद C S O M I A दो हज़ार अठारह में, बेका 2020 में, इसके बारे में जानना है। कोमकासा के बारे में तो आपको बता दिया, 2018 में साइन हुआ था। बाकी सारे अग्रीमेंट्स के बारे में जानना है तो सिंपली यूट्यूब पर जाना, टाइप करना what is बेका DeepakYadavEducation, आपको पास ये वीडियो आ जाएगा, इसको देख लेना। क्लियर हुआ? इंडिया यूएस के डिफेंस रिलेशन के बारे में भी मैंने आप लोग को साथ ही साथ बताया था। जब हम लोग बात करते हैं यूएस और इंडिया की तो डिफेंस रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा हैं। हम लोग जीरो से थे, मतलब जीरो से आज के टाइम पर बहुत आगे पहुंच चुके हैं। 2008 में कोई इतने प्रॉपर रिलेशन थे नहीं डिफेंस सेक्टर में, और आज के टाइम पर 2020 का डेटा देखें तो 20 बिलियन डॉलर्स का ये यहाँ पर हम लोग व्यापार कर चुके हैं। ठीक है, तो ध्यान रख सकते हो उसके बारे में। अगले आर्टिकल में हमने लचित बोरफुकन जी के बारे में डिस्कशन किया था, इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। हुआ क्या है, यहाँ पर अभी 400 बर्थ एनिवर्सरी हम लोगों ने सेलिब्रेट की है, जो अहोम जनरल लचित बोरफुकन जी थे इनकी। तो इनका जन्म हुआ है 24 नवंबर 1622 में। इनको इनकी लीडरशिप के लिए जाना जाता है। देखो, एक बैटल ऑफ सरायघाट हुआ था 1671 में, तो इस बैटल ऑफ सरायघाट में यहाँ पर मुगल फोर्सेस के थ्रू ट्राई किया गया कि असम को कैप्चर कर लिया जाए, बट ऐसा ही इन्होंने करने नहीं दिया। तो इस पूरे बैटल को लीड कर रहे थे लचित बोरफुकन जी। ठीक है, लचित बोरफुकन नाम का एक गोल्ड मेडल भी दिया जाता है, जो भी यहाँ पर नेशनल डिफेंस अकेडमी का बेस्ट पर्सन होता है। इनकी डेथ हो जाती है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल 1672 में। लेकिन कुछ और भी चीज़ें ध्यान रखना। बैटल ऑफ सरायघाट के बारे में मैंने आपको बताया, तो बैटल ऑफ सरायघाट क्या था, एक मोटा मोटा ध्यान रख सकते हो। बैटल ऑफ सरायघाट लड़ा गया था ब्रह्मपुत्रा की जो रिवर है उसकी बैंक्स पर, खासकर गुवाहाटी वाले एरिया में इसको लड़ा गया था 1671 में। और बोला जाता है कि इसके अंदर अहोम्स, जो कि अहोम लीडर थे, यहाँ पर आप देख पाओगे लचित बोरफुकन जी, तो अहोम की जीत हुई थी मुगल्स के ऊपर इस बैटल ऑफ सरायघाट के अंदर। क्लियर हुआ? अगले आर्टिकल में हम लोगों ने एक्सरसाइज मिलन 2022 के बारे में चर्चा की थी। अभी 40 कंट्रीज ने हिस्सा लिया है इस नेवी एक्सरसाइज के अंदर, ठीक है। और क्या हुआ कि ये जो 2020 वाला एडिशन था मिलन का, वही पोस्टपोन कर दिया गया, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से पोस्टपोन करने के बाद 2022 में ये एक्सरसाइज हुई है। तो 40 कंट्रीज ने मिलकर यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। इसका थीम है कैमराडेरे, कोहेशन, कोलेब्रेशन, मतलब भाईचारा, दोस्ती और उसके बाद कोलेब्रेशन ये देखने को मिलेगा। उसके बाद मिलन एक्सरसाइज क्या मैंने आपको बताया था, बाइनियल मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, दुनिया भर की जो नेवी हैं वो आपस में आती हैं, अभ्यास करती हैं। इस एक्सरसाइज की शुरुआत यहाँ पर कैसे हुई थी, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका, थाईलैंड, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद ये धीरे धीरे और भी कंट्रीज इसके अंदर आ चुकी हैं, तो आइडिया रख सकते हो इसके बारे में। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की गई थी इंडिया के पहले चीता सेंचुरी के बारे में। तो इंडिया का पहला चीता सेंचुरी यहाँ पर आने वाला है, इसको लेकर आर्टिकल्स काफी सारे पब्लिश हुए थे। वो चीता सेंचुरी कौन सा होगा, तो कुनो पालपुर नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश के अंदर, इसको हम लोग हमारे देश का पहला चीता सेंचुरी बनाने वाले हैं। क्योंकि हम अभी क्या कर रहे हैं, चीता को वापस से लेकर आ रहे हैं। देखो चीता को इंडिया में वापस लेने के आरे, आ, लेकर आने के बारे में चर्चा जो है बहुत सालों से हो रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूवल दिया साल 2020 में, तब से हम लोग इसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा आ चुके हैं। जो चीता है ये दुनिया का एक सबसे तेज लैंड मैमल आपको देखने को मिलेगा और आज के टाइम पर वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है, मतलब बहुत ज़्यादा खतरे में है। भारत के अंदर तो इनफैक्ट चीता बहुत पहले खत्म हो चुका है। पता है भारत के अंदर 1952 के अंदर चीता की प्रजाति पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। तो अब यहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं इस चीता को वापस लेकर आया जाए और वापस लेकर आ रहे हैं। नामीबिया से, बोत्सवाना से, साउथ अफ्रीका से चीता को लेकर आएंगे और कहाँ पे लेकर आएंगे हम लोग, एग्जैक्टली मध्य प्रदेश के अंदर लेकर आने वाले हैं। उसका इन क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो। चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट को लेकर यहाँ पर आप देख पाओगे। उसके बाद ये सारे क्वेश्चंस हैं जिनको अटेम्प्ट कर सकते हो, जिससे कि आप लोग पता लगा सकते हो कि हाँ मैंने चीज़ों को कितने अच्छे से पढ़ा है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे इनके आंसर्स भी प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है रशियन स्पेस एजेंसी ने एक धमकी दी है कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है भाई इसको गिरा देंगे यूएसए के ऊपर। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा, पहले तो आर्टिकल देख लो इंडियन एक्सप्रेस का है। आपको एक चीज पता है कि यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर जो है, इस वॉर में यहां पर आपको यूएसए का बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा। अब क्या है, इस वॉर में क्या हुआ, रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगा दिए गए, यूएस ने बहुत सारे सैंक्शन लगा दिए, अलग अलग कंट्रीज यूरोपियन यूनियन ने बहुत सारे सैंक्शन लगा दिए। तो रशिया पे सैंक्शंस के ऊपर सैंक्शंस लग रहे हैं। तो रशिया ने बोला कि भाई यहां पर ध्यान रखना, जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है इसको गिरा देंगे अमेरिका के ऊपर, और अमेरिका के ऊपर नहीं गिरा तो यहां पर चाइना के ऊपर गिर जाएगा या फिर इंडिया के ऊपर गिर जाएगा। ऐसा यहां पर रशिया की तरफ से स्टेटमेंट आया है। तो मैंने आपको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में बताया था कि आखिरकार ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ओन कौन करता है, किसका है ये। तो यहां पर इसको ओन करने वाली आपको पांच देश देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसको एक लेकर एक अग्रीमेंट हुआ था, उस अग्रीमेंट का इंटर गवर्नमेंटल अग्रीमेंट का आर्टिकल फाइव बोलता है कि इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर, पहले तो मैं आपको बता दूं ये आईएसएस है क्या। स्पेस में आपको इतना बड़ा सा, जैसे फुटबॉल फील्ड होता है ना, उतने बड़ा है, फुटबॉल फील्ड के बराबर का एक कमरा यहां पर आप देख पाओगे स्पेस में है। इसके ऊपर हमारे साइंटिस्ट चले जाते हैं, रिसर्च कर लेते हैं, कुछ टाइम रुक सकते हैं आराम से। तो ये हमें इस प्रकार से मदद देता है। तो पांच कंट्रीज ने मिलकर इसको बनाया था, उन्हीं पांच कंट्रीज का इस आईएसएस के ऊपर कंट्रोल है। वो पांच कंट्रीज कौन कौन सी हैं? यूएस है, रशिया है, यूरोपियन यूनियन है, जापान है और कनाडा है। यहाँ पर इनकी स्पेस एजेंसीज ने, जैसे कि भारत का स्पेस एजेंसी इसरो है, ठीक है, उसी प्रकार से यूएस का नासा हुआ, रशिया का कोमकासा हुआ, ठीक है, आप लोग देख पाते हो, यूरोपियन का ईएसए हुआ, जापान का जाक्सा, ठीक है, कनाडा का आपको ये देखने को मिलेगा। तो अलग अलग यहाँ पर स्पेस एजेंसीज हैं। क्लियर हुआ, ध्यान रखना। या आप देख पाओगे कनाडा का सीएसए है। तो इन स्पेस एजेंसीज ने मिलकर इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को लॉन्च किया था। ये जो स्पेस स्टेशन है ये पहली बार लॉन्च हुआ था 1998 में। अभी इसकी उम्र खत्म होने वाली है, खत्म होने वाली मतलब यह है 2030 तक हम इसको नीचे गिरा देंगे। कहां पर गिराएंगे? तो यहां पर पॉइंट नेमो पर गिराया जाएगा। पॉइंट नेमो कहां पर है? ये आपको पैसिफिक ओशन में देखने को मिलेगा। एक ऐसी जगह जो कि पूरी तरह से खाली है। इस जगह से जो बाकी सारी जगहें वो बहुत दूर हैं। न्यूजीलैंड देख पाओगे बहुत दूर है, डूसी आइलैंड, ईस्टर आइलैंड, ये सारी जगह बहुत दूर दूर है। तो एक खाली सी जगह है, यहाँ पर हम लोग सैटेलाइट्स वगैरह जब भी गिरानी होती है स्पेस से तो हम लोग यहीं पर गिराते हैं। इसी प्रकार से आईएसएस भी हम यहीं पर गिराएंगे, ठीक है। तो और इसके बाद एक और इन्फॉर्मेशन दी थी मैंने आपको कि चलो ये तो हो गया कि भाई यहाँ पर पांच कंट्रीज का मिलकर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, बाकी कोई बना रहा है स्पेस स्टेशन? बिल्कुल चाइना लमसम तैयार कर चुका है। चाइना का स्पेस स्टेशन का नाम है तियांगोंग, ठीक है। इंडिया भी यहाँ पर 2030 तक अपना स्पेस स्टेशन लॉन्च कर देगा।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर हमने स्विफ्ट बैन के बारे में डिस्कशन किया था। यहाँ पे आप देखोगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। स्विफ्ट बैन क्या है, प्लस रशिया को अभी स्विफ्ट से निकाला गया, तो इसको लेकर काफ़ी चर्चा हुई। स्विफ्ट की फुल फॉर्म क्या है? तो स्विफ्ट की फुल फॉर्म है society for world wide inter bank financial telecommunication, ठीक है। स्विफ्ट के बारे में जब हम बात करते हैं तो स्विफ्ट एक ट्रस्ट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है। मैं आपको समझाता हूं बहुत ही ज़्यादा सिंपल शब्दों में। यहाँ पे थोड़ा से खुले मैदान में आते हैं, यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहली बात, यहाँ पर आप देख पाओगे, मान लो यहाँ पर इंडिया है, अब ये मान लो इंडिया है, अब इंडिया के अंदर अगर व्यापार करना होगा, ठीक है, मान लो इंडिया के अंदर आपने कुछ व्यापार किया, अब आपको पैसों को लेकर ट्रांजैक्शन करना है, पैसा ट्रांसफर करना है, तो पैसा ट्रांसफर करने के लिए एक कोड लगता है जिसको हम लोग बोलते हैं आईएफएससी कोड। आपने ध्यान दिया होगा, ठीक है, बैंक में जब आप लोग पैसा ट्रांसफर करते हो तो भाई यहाँ पर आईएफएससी कोड जरूर मांगा जाता है, तो आईएफएससी कोड की रिक्वायरमेंट होती है। तो जब भी आप लोग देश के अंदर पैसा ट्रांसफर करते हो तो उसके लिए आईएफएससी कोड लगता है। और सिंपल सी बात है, जब देश के बाहर आप ट्रांजैक्शन करोगे तो उसमें स्विफ्ट कोड लगता है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्विफ्ट, जिसके बारे में चर्चा की गई है। मान लो इधर यूएसए हो गया, यूएसए से भारत ने कुछ ट्रेड किया, हमने यहाँ पर कुछ बेचा, अब कुछ बेचा तो यूएस हमें पैसा देगा, पैसा देगा तो उसमें स्विफ्ट कोड लगेगा, स्विफ्ट कोड के बिना पैसा नहीं आ पाएगा। या फिर हमने यूएसए से कुछ खरीदा, हम यूएसए को पैसा देंगे तो वहां पर स्विफ्ट कोड का यूज किया जाएगा। तो अब क्या हो गया, रशिया इस स्विफ्ट कोड का यूज कर नहीं सकता। अब स्विफ्ट कोड का यूज नहीं कर सकता, इसका मतलब दुनिया भर से ना रशिया के पास पैसा आएगा ना रशिया पेमेंट कर पाएगा। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ा सैंक्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्विफ्ट, ठीक है। स्विफ्ट की फुल फॉर्म आपको समझ में आ चुकी है। इस स्विफ्ट नेटवर्क के अंदर आपको ग्यारह हजार के आसपास बैंक देखने को मिलेंगे दो सौ कंट्रीज के अंदर, जो कि इसी स्विफ्ट से कनेक्टेड हैं, ठीक है, जो कि ट्रांजैक्शन लिखते हैं स्विफ्ट के माध्यम से। इस पूरे स्विफ्ट को बनाया गया था नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, इसका हेडक्वार्टर बेल्जियम में देखने को मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, बेल्जियम में देखने को मिलेगा तो क्या इस पूरे स्विफ्ट सिस्टम को बेल्जियम कंट्रोल, कंट्रोल करता है? तो ऐसा नहीं है। इस पूरे सिस्टम को रेगुलेट किया जाता है। रेगुलेट करने वाली बहुत सारी कंट्रीज हैं, जैसे कि कनाडा हुआ, France, Germany, Italy, Japan, Netherland, Sweden, Switzerland, UK, US, ये सब देखने को मिलेगा। बेल्जियम तो है ही, तो ये सारी कंट्रीज मिलकर इसको रेगुलेट करती हैं। इंडिया को भी एक्सेस है स्विफ्ट का, तो हम भी पेमेंट करते हैं, तो स्विफ्ट का, स्विफ्ट का इस्तेमाल किया जाता है। एक और क्वेश्चन दिमाग में आ रहा होगा, तो स्विफ्ट तो यहाँ पर अब आया है, ठीक है, एस्टेब्लिश कब किया है? नाइनटीन सेवेंटी थ्री में। स्विफ्ट से पहले कैसे पेमेंट होती थी? तो स्विफ्ट से पहले पेमेंट होती थी टेलेक्स के माध्यम से, लेकिन टेलेक्स इतना सक्सेसफुल रहा नहीं, इसमें इतनी स्पीड नहीं थी, प्लस सिक्योरिटी कंसर्न काफी ज्यादा था, इसकी वजह से यहाँ पर वो सक्सेसफुल हो नहीं पाया। अब इंपैक्ट के बारे में बात करें तो रशिया के ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि रशिया बहुत ज्यादा, देख इनफैक्ट बहुत सारी कंट्रीज जो है स्विफ्ट कोड का इस्तेमाल कर रही हैं, तो यहाँ पर रशिया के ऊपर काफी इंपैक्ट पड़ेगा। रशिया के पास जो फॉरेक्स रिजर्व रखा हुआ है दूसरे कंट्रीज का, वो क्या करेगा रशिया, उसको बैठे बैठे देख सकता है बस यहाँ पर, और कोई काम नहीं है उसका, ठीक है, क्योंकि अब पेमेंट वगैरह कर नहीं पाएंगे किसी बाहर को, तो ये प्रॉब्लम्स रशिया के अंदर देखने को मिलेंगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि रशिया कुछ कर नहीं सकता, रशिया ने अपने लिए एक स्टांस डेवलप कर रखा है। रशिया का स्टैंड यह है कि हमारे पास system for transfer of financial message है, मतलब चाइना के साथ रिलेशन डेवलप कर चुका है, चाइना के साथ ट्रेड कर सकता है ये, ठीक है, तो चाइना के साथ अलग से रिलेशन डेवलप कर चुका है, ये यहाँ पर बोला गया। तो इन-, इनका एक ट्रांसफर सिस्टम खुद का इन्होंने स्पेशल बना रखा है, जिसको सेंट्रल बैंक ऑफ रशिया के थ्रू बनाया गया था। तो चाइना के पास, सॉरी रशिया के पास इसका तोड़ भी है, ऐसा आप लोग देख पाओगे। आगे आते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था इंडिया के वीट एक्सपोर्ट को लेकर। तो रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट्स के बीच में हुआ क्या है, भारत के पास अपॉर्चुनिटी कि भारत यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा गेहूं को एक्सपोर्ट कर सकता है अलग अलग कंट्रीज में। जब हम लोग बात करते हैं ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पर देखो सिंपल सी बात है, रशिया यूक्रेन के बीच में जब वॉर चल रही है तो ये दोनों कंट्रीज वीट को तो एक्सपोर्ट कर नहीं सकती, क्योंकि ये दोनों कंट्रीज बहुत सारे गेहूं का प्रोडक्शन करती हैं। अब गेहूं बना तो सकती हैं लेकिन गेहूं यहाँ पर इस वॉर के टाइम पर बेच नहीं पाएंगी। तो अब वॉर के टाइम पर इस गेहूं को बेच नहीं पाएंगे तो इससे क्या हो सकता है, भारत के पास अपॉर्चुनिटी है कि भारत अलग अलग कंट्रीज में अपने गेहूं को बेच सकता है। क्योंकि जब आप रशिया का स्टेटस देखते हो तो रशिया का यहाँ पर रशिया को बोला जाता है कि दुनिया के एक लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ वीट है, मतलब गेहूं को सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है। पूरे इंटरनेशनल एक्सपोर्ट में अठारह परसेंट इसका स्टेक है। उसके बाद ऐसे यूक्रेन है, यूक्रेन भी बहुत सारा वीट एक्सपोर्ट करता है। अगर हम लोग बात करें टॉप फाइव कंट्री पूरे दुनिया भर में जो कि सबसे ज्यादा वीट को एक्सपोर्ट करते हैं, तो वहां पर रशिया, यूक्रेन, उसके बाद यहाँ sorry Russia, United States, Canada, France और यूक्रेन आपको नजर आता है, ठीक है। और अब एक क्वेश्चन दिमाग में आएगा कि भाई चलो हमें एक्सपोर्टर तो पता चलेगा ये टॉप के एक्सपोर्टर है जो कि सबसे ज्यादा वीट को एक्सपोर्ट करता है। बता दो इंपोर्टर कौन है, ऐसी कौन सी कंट्री है जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा गेहूं को खरीदता है, तो वो इजिप्ट है। इजिप्ट दुनिया का लार्ज बिगेस्ट यहाँ पे कह लो इंपोर्टर है, ठीक है। टर्की भी बहुत सारा गेहूं खरीदता है, तो इंडिया के पास चांस है भाई इन इन कंट्रीज को हम लोग गेहूं चेप सकते हैं बहुत सारा, ठीक है, क्योंकि अभी वहां से क्राइसिस ज्यादा चल रहा है तो भारत भी प्रोड्यूस तो बहुत सारा गेहूं करता है, लेकिन दिक्कत यह है ना कि हम लोग कंज्यूम भी बहुत कर लेते हैं, तो इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट है कि हम लोग इन कंट्रीज को ये गेहूं भेजें। ओके, तो उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बताया था वीट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो, क्योंकि आपके जीएस पेपर थ्री के अंदर एग्रीकल्चर का टॉपिक है, तो वीट से रिलेटेड काफी सारी इन्फॉर्मेशन है जिसको आपको ध्यान रखना है। वीट यहाँ पर second most important cereal crop है भारत के अंदर, मतलब चावल के बाद जो दूसरी फसल का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है वो आपको गेहूं देखने को मिलेगा। और जो गेहूं है वो एक मेन फूड क्रॉप है, कहां पर नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में आपको देखने को मिलेगा। और वीट जो है एक राबी क्रॉप देखने को मिलती है, ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन है, ग्रीन रेवोल्यूशन का जो कंट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर वीट पर सबसे ज़्यादा हुआ। और आज के टाइम पर बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, बहुत सारी सरकार काम कर रही है वीट प्रोडक्शन को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो इंडिया यहाँ पर सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद वीट का, बट यहाँ पर क्या है, हम लोग वीट को ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम कर लेते हैं, इस वजह से एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने चर्चा की थी एक्सरसाइज ईस्टर्न ब्रिज सिक्स के बारे में। आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का यहाँ पर ये आर्टिकल है। इंडिया और ओमान के बीच में यहाँ पर एयर एक्सरसाइज स्टार्ट होनी है। इंडिया एयरफोर्स और royal air force of Oman, इन दोनों ने मिलकर अपने पांच दिन की बायलैटरल एक्सरसाइज को स्टार्ट किया जोधपुर के अंदर। और इस एक्सरसाइज का नाम दिया गया ईस्टर्न ब्रिज सिक्स। सिक्स क्यों लिखा है? क्योंकि ये एक छठा एडिशन है, ठीक है। उसका बोला गया जो एक्सरसाइज है इसका मेजर मकसद है दोनों कंट्रीज की एयरफोर्स के बीच में रिलेशंस और ज़्यादा मजबूत कर देना, बायलैटरल रिलेशन दोनों कंट्रीज के और ज़्यादा मजबूत करना। तो ये छठा एडिशन है। इससे पहले जो पांचवा वाला एडिशन था ये हुआ था 2019 अक्टूबर में, ध्यान रखना कहां पर, ओमान के अंदर। बट जो ये वाला है ये इंडिया में हो रहा है। ओमान कहां पर है? तो इधर इंडिया देखने को मिलेगा, इधर आपको यहाँ पर ओमान देखने को मिलेगा। ओमान एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है भारत के लिए, इन दोनों के रिलेशंस बहुत ज़्यादा है। ओमान का इंपॉर्टेंस क्या है मैं आपको बताता हूँ।
देखो इंडिया और ओमान की जो पार्टनरशिप है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोगों ने काफ़ी सारे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग्स को साइन कर रखा है। दोनों कंट्रीज़ के बीच की जो नेवी है, आर्म्ड फोर्सेस हैं, ठीक है, हमारी एयर फोर्सेस हैं, तो इनके पास यहाँ पे अगर हम लोग बात करें दोनों कंट्रीज़ की इन फोर्सेस के बीच में अभ्यास होते हैं। जैसे कि इंडिया ओमान की नेवल फोर्सेस के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, एक अभ्यास होता है जिसका नाम है नसीम अल बर। फिर दोनों कंट्रीज़ के बीच में, दोनों कंट्रीज़ के बीच की आर्मी के बीच में अल नगा होता है। दोनों कंट्रीज़ के एयरफोर्स के बीच में ईस्टर्न ब्रिज होता है जिसके बारे में हम ये हम चर्चा कर रहे हैं। प्लस उसके बाद एक और बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है भारत के लिए। जब आप भारत को देखते हो तो भारत को घेर रखा है चाइना ने चारों तरफ से। जैसे यहाँ पर सी पैक, इधर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर दिया मालदीव्स के अंदर, श्रीलंका में, बांग्लादेश में, म्यांमार में। तो इस प्रकार से भारत को घेर रखा है चाइना ने, जिसको स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के नाम से जानते हैं या फिर मोतियों की माला बुंदी है। लेकिन चाइना को ये नहीं पता कि हम लोगों ने उसको भी घेर रखा है। कैसे? तो यहाँ पर आप देखो, देखो जब ये चाइना की स्ट्रेटेजी को हम लोग बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल और भारत की स्ट्रेटेजी को बोलते हैं necklace of diamond. Necklace of diamond में क्या हुआ, ओमान का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। ओमान का एक पोर्ट है जिसका नाम है दकम पोर्ट। ये जो पोर्ट है ये इसका एक्सेस भारत के पास पूरी तरह से आ चुका है। तो चाइना ने हम लोगों को ऐसे घेर रखा है, लेकिन चाइना को नहीं पता कि हमने चाइना को ऐसे घेर रखा है, क्योंकि हमारा पोर्ट यहाँ पर मंगोलिया में, उसका जापान में इन्वेस्टमेंट है, वियतनाम में, यहाँ पर इंडोनेशिया में देखने को मिलेगा, बीच में बहुत सारी यहाँ पर आइलैंड्स है वो तो हमारे हैं ही। उसके बाद यहाँ पर सीशेल्स में आपको देखने को मिलेगा, दकम पोर्ट देखने को मिलेगा, चाबहार जो पोर्ट है ईरान के अंदर वो भारत ने डेवलप कर रखा है। तो इंडिया ने भी इस प्रकार से चाइना को घेर रखा है, जिसको हम नेकलेस ऑफ डायमंड के नाम से जानते हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पे हमने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ा था, वीर सावरकर साहब के बारे में, ठीक है। तो हुआ क्या, अभी यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर श्रद्धांजलि पे करी है इनकी डेथ एनिवर्सरी के ऊपर। इनका जन्म हुआ था 28 मई 1883 में, कहाँ पर, नासिक के अंदर महाराष्ट्र में। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें जैसे कि यहाँ पर हिंदू महासभा के प्रेसिडेंट ये रहे हैं। उसके बाद एक बुक है the history of war of India independence, इस बुक को इन्होंने लिखा है। उसके बाद इन्होंने एक बुक और लिखी है जिसका नाम है हिंदुत्व हु इज हिंदू। तो इनके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर की थी, जो कि आज भी बता दी है। नाउ अब इन क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो, ये क्वेश्चंस मैंने आप लोग के लिए लगा दिए हैं, इनके आंसर्स भी आपको मिल जाएंगे। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है दुनिया के लार्जेस्ट प्लेन के बारे में, काफी चर्चा में था। इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल देखने को मिलेगा। हुआ क्या है, ये दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन है, यूक्रेन के पास है। इस प्लेन के ऊपर रशिया ने अटैक कर दिया है, ठीक है। तो इस प्लेन को काफी नुकसान पहुंचा है। इनफैक्ट कुछ आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, इतना नुकसान पहुंचा है कि इस प्लेन को सही करने में 3 अरब डॉलर का खर्चा आएगा और 5 साल बाद यहाँ पर ये तैयार हो पाएगा दोबारा से। तो है क्या ये प्लेन, मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे इस प्लेन का नाम है Antonov A N double two five, ध्यान रखना। लेकिन यूक्रेन इसको मरिया के नाम से पुकारता है, मरिया या फिर एक सपना। इसी वजह से आर्टिकल पब्लिश हुए कि यूक्रेन का जो सपना है वो टूट गया, क्योंकि रशिया ने इसके ऊपर अटैक कर दिया, रशिया ने इस प्लेन को डैमेज कर दिया। ये दुनिया का लार्जेस्ट कार्गो एयरक्राफ्ट है, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट है, बस नाम जरूर ध्यान रख सकते हो इसका, ठीक है। और भारत के अंदर भी एक बार लैंड हुआ था में हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर यह लैंड हुआ था, तो इसके बारे में भी ध्यान रख सकते हो, ठीक है। बाकी आपने एयरपोर्ट सॉरी ये जो एयरक्राफ्ट है इसको देख ही लिया है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, यूक्रेन के पास ये एयरपोर्ट कैसे आया? यूक्रेन का फ्लैग आपको दिख रहा होगा, यूक्रेन के पास इसलिए आया क्योंकि एक टाइम पर यूएसएसआर हुआ करता था। यूएसएसआर ने मिलकर इस प्लेन को बनाया था, पूरा यूएसएसआर ने बनाया था। हुआ क्या, यूएसएसआर जब टूटा, टूटने के बाद यहाँ पर हर एक कंट्री को कुछ ना कुछ मिला, यूक्रेन को ये प्लेन मिल गया। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने आईपीसीसी रिपोर्ट के बारे में डिस्कशन किया था। इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन सेक्शन पर यह आर्टिकल आया था। पहली चीज आईपीसीसी क्या है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यह है intergovernmental panel on climate change, ठीक है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है यूनाइटेड नेशंस की, ध्यान रखना। इसको बनाया गया था 1988 में वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू और साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के थ्रू। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है, इसके अंदर 195 मेंबर्स हैं। फंक्शन के बारे में बात करें, इसका मेन काम है कुछ रिपोर्ट्स तैयार करना जो कि क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करती हैं कि कितने ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा है, कितना पोल्यूशन हो रहा है, वो सब लोग को लेकर रिपोर्ट पब्लिश करती है। तो आईपीसीसी की अभी छठा रिपोर्ट का सेकंड पार्ट आया है, ध्यान रखना। और सेकंड पार्ट के अंदर बताया गया इस रिपोर्ट की फाइंडिंग्स क्या है। इन्होंने बताया कि भाई अभी से ही एनवायरनमेंट को आपने प्रोटेक्शन नहीं दिया, एनवायरनमेंट के लिए काम नहीं किया, तो आगे जाके सिचुएशन और ख़राब होने वाली है। काफ़ी सारी डेथ होती हैं, काफ़ी सारी बीमारियां निकलती हैं इस एनवायरनमेंट के ख़राब होने की वजह से, ठीक है। Diabetes, respiratory system, infectious disease, ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड हैं, तो इसके ऊपर काम करना होगा, इसको अभी से रोकना होगा, अदरवाइज क्लाइमेट चेंज बढ़ता रहेगा, बर्फ पिघलेगी, ग्लेशियर्स पिघलेंगे, सी लेवल राइज होगा, कंट्रीज डूब जाएंगी, तो ये यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इंडिया को लेकर इसने बताया मुंबई सबसे बड़ा खतरे में है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब ग्लेशियर पिघलेंगे, सी लेवल बढ़ेगा तो मुंबई डूबेगा सबसे पहले तो, क्योंकि कोस्टल रीजन पर देखने को मिलता है। अहमदाबाद के अंदर काफ़ी गर्मी बढ़ सकती है, बहुत सारे शहर हैं जैसे चेन्नई, भुवनेश्वर, पटना, लखनऊ, यहाँ सभी जगह पर आप देख पाओगे बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ सकती है, ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया। तो हमें क्या है, अभी तुरंत ही इस क्लाइमेट चेंज के ऊपर फोकस करना होगा, अदरवाइज जो वेट बल्ब टेम्परेचर है ये भी बढ़ चुका है। वेट बल्ब टेम्परेचर क्या होता है, देखो वेट बल्ब टेम्परेचर के अंदर गर्मी और नमी दोनों होती है और दोनों थोड़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाती है। तो अभी भारत में इकतीस डिग्री का वेट बल्ब टेम्परेचर देखने को मिला और बोला यह जाता है कि पैंतीस डिग्री का अगर ये वेट बल्ब टेम्परेचर पहुंच जाए तो ये मानव के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, चाहे वो व्यक्ति कितना ही फिट हो, कितना ही हेल्दी हो, तो उसके लिए काफ़ी खतरनाक हो जाता है। क्लियर हुआ। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में बात की है। इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, देखो क्या है, अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस काफ़ी चर्चा में देखने को मिला। यूक्रेन ने एक एप्लीकेशन फाइल कर दी आईसीजे के अंदर रशिया के अगेंस्ट में कि रशिया यहाँ पर क्या कर रहा है, जीनोसाइड कर रहा है, बहुत सारे लोगों को मार रहा है यूक्रेन के, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर चर्चा में आया, क्योंकि हुआ क्या, अभी रशिया ने यूक्रेन के दो हिस्से हैं, लुहांस्क और दोनतेस्क, क्रीमिया को तो हथिया ही रखा है, लुहांस्क और दोनतेस्क को भी दो अलग इंडिपेंडेंट नेशन घोषित कर दिया रशिया ने, जिसके माध्यम से रशिया यहाँ पर घुसा और फिर उसके बाद यूक्रेन पर अटैक चालू किया और यूक्रेन के ऊपर अभी बहुत सारे अत्याचार हो रहे हैं, बहुत सारे अटैक्स हो रहे हैं, बहुत सारे लोगों की जान जा रही है। यूक्रेन ने ऐसा यहाँ पर कंप्लेंट दर्ज किया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट यह है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में जान लो।
क्योंकि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो यूनाइटेड नेशन के जो भी ऑर्गन है, छह मेन ऑर्गन है, उसमें से यहाँ पर एक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आता है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को हम लोग वर्ल्ड कोर्ट के नाम से जानते हैं। इसको बनाया गया था 1945 में एक चार्टर के थ्रू, ध्यान रखना। यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर आपको हेग नीदरलैंड के अंदर देखने को मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये इकलौता ऐसी चीज़ देखने को मिलेगी जिसका हेडक्वार्टर नीदरलैंड हेग में है, अदरवाइज सभी के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में देखने को मिलते हैं। ओरिजिन के बारे में बात करें, ये जो कोर्ट है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इससे पहले एक कोर्ट हुआ करता था permanent court of international justice, तो पहले वाले को हटाकर अब ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस बना है। आईसीजे के अंदर इसका मेन काम क्या है, जो दुनिया भर के इश्यूज होते हैं उसको देखने का काम करता है। इंडिया के बहुत सारे जो अलग अलग सुप्रीम कोर्ट के जजेस रह चुके हैं, बड़े बड़े दिग्गज लोग रह चुके हैं, वो सब कहीं ना कहीं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जज भी रह चुके हैं, ध्यान रखना। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था वर्ल्ड एनजीओ डे के बारे में। डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है, यहाँ पर आप देख पाओगे। होता क्या है, हर साल हम लोग वर्ल्ड एनजीओ डे को सेलिब्रेट करते हैं 27 फरवरी को। वर्ल्ड एनजीओ के डे के बारे में जब हम बात करें तो एनजीओ क्या होता है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कि सोसाइटी के लिए काम करती है, सोसाइटी की भलाई के लिए काम करती है। एनजीओ का इतिहास देखें हम लोग तो ये जो एनजीओ डे है इसको सबसे पहली बार यहाँ पर एक ऑफिशियल स्टेटस दिया गया था जब 12 कंट्रीज जो थी बाल्टिक सी एनजीओ फोरम में थी, तो वहां पर इन्होंने मिलकर साथ में बोला कि हाँ एक एनजीओ को इंपॉर्टेंस मिलनी चाहिए, एक एनजीओ डे होना चाहिए। तो 2014 में यहाँ पे डिसाइड किया गया कि हाँ अब हम लोग इस दिन का सेलिब्रेशन करेंगे, तब से बोला गया 27 फरवरी को हम लोग एनजीओ डे मनाएंगे। एनजीओ का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है आज के टाइम पर, ठीक है। एनजीओ का मेन फंक्शन क्या है, मेन फंक्शन यही है कि लोग जो सिटीजन्स हैं उनको हेल्प करना, ठीक है। एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, लोगों के हक को यहाँ पर एनजीओ आगे लेकर आता है। सिग्निफिकेंस देखोगे तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, ठीक है। वाटर, एनवायरनमेंट, वुमेन राइट और ठीक है पढ़ाई लिखाई के, गरीबी के बहुत सारे इश्यूज जो हैं एनजीओ को यहाँ पर उठाता है, लोगों के प्रति काम करता है। जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं, सरकार की नीतियाँ हैं, उसके अंदर एनजीओ को काफ़ी बड़ा पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। Right to information, MG NREGA, juvenile justice के अलग अलग यहाँ पर पॉलिसीज आई हैं एनजीओ की वजह से कि एनजीओ यहाँ पर बात करता है लोगों के हक के बारे में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है आज के टाइम पर भारत के साथ यहाँ पर काफ़ी, सॉरी भारत सरकार के साथ काफ़ी सारी चीज़ों पर पार्टनर कर चुका है एनजीओ, अलग अलग कैंपेन्स के साथ यहाँ पर पार्टनरशिप करके काम चल रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। एनजीओ काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, जैसे कि इनकी कोई लंबी प्लानिंग नहीं होती है, फंड की बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है, फंड प्रॉपर आ नहीं पाता है, मेंटेनेंस नहीं हो पाता और यहाँ पर प्रॉपर लोगों के पास स्किल्स नहीं हो पाती है, इसकी वजह से एनजीओ काफ़ी सारे फेल भी मार जाते हैं। अगले आर्टिकल में हमने ऑपरेशन गंगा के बारे में चर्चा की थी। तो अभी क्या हुआ है, यूक्रेन रशिया के बीच में जब ये विवाद बढ़ा तो बहुत सारे भारत के जो स्टूडेंट्स हैं, बीस हज़ार के आसपास बच्चे यूक्रेन में पढ़ाई करने गए हैं मेडिकल की, तो उन बच्चों को वहां से निकाला गया क्योंकि वॉर चल रहा है, वहां पर अटैक हो रहा है, तो इसकी वजह से उन बच्चों को वहां से निकाला गया और उसी निकालने वाले हमने यहाँ पर नाम को ऑपरेशन गंगा, इस ऑपरेशन को हमने नाम दिया ऑपरेशन गंगा, ठीक है। तो ध्यान रखना ऑपरेशन गंगा के साथ साथ मैंने आप लोगों को बहुत सारे ऑपरेशन के बारे में बताया था, जैसे ऑपरेशन सुकून हम लोगों ने चलाया था, ठीक है। ये इंडियन नेवी के थ्रू लॉन्च किया गया था 2006 में, क्योंकि हुआ क्या था, बहुत सारा वॉर हो गया था इसराइल और लेबनान के बीच में 2006 में, तब हमने इस एरिया से बहुत सारे इंडियन, श्रीलंकन, नेपाली इन सब लोगों को निकाला था। उसके बाद ऑपरेशन सेफ का होम कमिंग चलाया गया। लीबिया से हमने यहाँ पर बहुत सारे लोगों को निकाला, क्योंकि लीबिया में 2011 में सिविल वॉर हो गया था, वहाँ से लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार लोगों को हमने निकाला ऑपरेशन सेफ होम कमिंग के अंडर में। उसके बाद ऑपरेशन मैत्री चलाया हम लोगों ने। नेपाल के अंदर अर्थक्वेक आया था तो वहाँ से हमने लोगों को निकाला। ऑपरेशन राहत चलाया, ठीक है। यमन के अंदर जब क्राइसिस हुए तो वहाँ से बहुत सारे लोगों को निकाला। ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया। अफगानिस्तान में जब तालिबान का पूरा टेक ओवर हो गया तो हमने ऑपरेशन देवी शक्ति में अफगानिस्तान से अपने सारे लोगों को निकाला। वंदे भारत मिशन चलाया। कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में दुनिया भर में लॉकडाउन लग गया, ठीक है, तो वंदे भारत मिशन में हम लोग लोगों को लेकर आए अलग अलग कंट्री से। उसके बाद बीच में मैंने आपके साथ शॉर्ट न्यूज़ को डिस्कस करना भी स्टार्ट कर दिया था। इन लेंदी न्यूज़ के साथ मैंने साइक्लोन एमनती के बारे में बताया था। साइक्लोन एमनती यहाँ पर एक अटैक कर सकता है मडागास्कर के ऊपर, ये काफ़ी चर्चा में था। मडागास्कर आपको ये देश देखने को मिलेगा, इंडियन ओशन में ही है यहाँ पर मडागास्कर। ऊपर आपको भारत देखने को मिल जाएगा, इधर मडागास्कर है, इधर सारे अफ्रीकन नेशंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मैंने आपको साइक्लोन के बारे में बताया था। देखो जब हम साइक्लोन के बारे में बात करते हैं, जब भी साइक्लोन भारत के पास आता है तो उसको हम साइक्लोन ही बोलते हैं, बट जब साइक्लोन जापान चाइना के पास आता है तो इसको टाइफून बोला जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। या फिर जब साइक्लोन इधर साउथ अमेरिका की साइड आता है तो इसको हरिकेन बोला जाता है, और जब यही साइक्लोन ऑस्ट्रेलिया की साइड आता है तो इसको विली विलीज बोला जाता है, ठीक है। और ये सारे साइक्लोन ट्रॉपिकल साइक्लोन कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में जो साइक्लोन आते हैं वो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स कहलाते हैं। विली विलीज के ऊपर upsc क्वेश्चन पूछ चुका है कि ऑस्ट्रेलिया की साइड जो साइक्लोन आता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको विली विलीज बोलते हैं, ठीक है। साइक्लोन में क्या होता है, एक आंधी तूफान बनता है, एक चक्रवात बनता है, और वो जो चक्रवात जितना ज़्यादा मजबूत होगा, जितनी भारी आंधी होगी, उतना ज़्यादा खतरनाक होगा। उसके बाद ईसीजीसी लिमिटेड के बारे में हमने डिस्कशन किया था। ये क्या है? तो ईसीजीसी की फुल फॉर्म है export credit guarantee corporation of India. ये भारत के एक्सपोर्टर्स को सपोर्ट करता है। ये मुंबई के अंदर बेस्ड है, इसको बनाया गया था 1957 में। देखो मान लो यहाँ पर ऐसा भी होता है ना कि इंडिया का कि कोई एक्सपोर्टर है, ये ये इसने यहाँ पर सामान एक्सपोर्ट किया यूएसए के अंदर, अब एक्सपोर्ट कर दिया, सोच रहा है पेमेंट आएगा, और मान लो पेमेंट नहीं आया तो ये भी तो प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। ये सोच रहा है कि पेमेंट नहीं आया तो, है ना, ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसके लिए यहाँ पर ईसीजीसी बॉडी है जो कि इस एक्सपोर्टर को सपोर्ट करती है। इसको यहाँ पर सपोर्ट करते करते क्या होता है, इसको यहाँ पर एक क्रेडिट गारंटी भी देती है। और बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि ईसीजीसी कॉन्टैक्ट रखती है इधर दूसरे वाले कंट्री जहाँ पर एक्सपोर्ट सामान किया है उसके बैंक के साथ में, उनके साथ कॉन्टैक्ट रखती है, उनकी सरकार के साथ कॉन्टैक्ट रखती है, भाई यहाँ पर एक्सपोर्ट हुआ है, हमारा पैसा भिजवाओ। तो ईसीजीसी बेसिकली यहाँ पर एक इंश्योरेंस भी देता है कि आपका पैसा, आपने सामान भेजा, सामान डूब गया तो आपको उसके बदले में इंश्योरेंस का पैसा मिल जाएगा, ताकि जो एक्सपोर्टर है वो यहाँ पर अपना एक हौसला ना खोए, क्योंकि अगर उसका एक्सपोर्टर का एक बार पैसा डूब गया ना तो दोबारा एक्सपोर्ट नहीं करेगा, दोबारा एक्सपोर्ट नहीं करेगा तो कंट्री का जो पैसा है वो डूब जाएगा। क्लियर हुआ ना? अब इन क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चंस मैंने आपके साथ लगा दिए हैं, इन आंसर्स को भी लगा दिया है, अटेम्प्ट जरूर करना।
उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट के बीच में बहुत सारी डिफेंस डिलीवरीज को लेकर आर्टिकल्स पब्लिश हुए कि इंडिया को प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है। देखो न्यूज़ ये थी कि भारत यहाँ पे काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करेगा इस रशिया यूक्रेन की वॉर में, क्योंकि भारत बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। रशिया से हमने बहुत सारे हथियार परचेज किए हैं, बहुत सारी डील चल रही हैं, लेकिन अभी भी हम लोग ये डील करते हैं तो रशिया यूएस हमारे ऊपर सेंक्शन लगा सकता है। ठीक है, फिर उसके बाद मैंने इंडिया रशिया डिफेंस रिलेशन के बारे में बताया था। देखो दोनों कंट्रीज़ के डिफेंस रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम पर भारत के पास nuclear submarine, aircraft carrier, tank, gun, fighter jet, missiles, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जो कि रशियन ओरिजिन है, रशिया से हमने परचेज करी हैं। हमारे आर्मी के पास बैटल टैंक है T seventy two M, T ninety S, तो इन सब के अंदर रशिया का बहुत बड़ा रोल है। ब्रह्मोस मिसाइल इंडिया रशिया दोनों मिलकर साथ में बना रहे हैं। मिग जेट, सुखोई जेट, ये सब देखने को मिलेगा, ये सब रशिया के थ्रू हमने बनाया है। इंडियन एयरफोर्स के पास आपको double six seven plane fighter देखने को मिलेगा, अलग अलग आपको फाइटर प्लेन्स देखने को मिलेंगे, ये सारे प्लेन्स रशियन मेड हैं। ठीक है, और ये सारी डील तो अभी चल ये हो चुकी हैं, ये सब तो सामान हम खरीद चुके हैं, प्लस फ्यूचर के लिए हमने बहुत सारी डील कर रखी है। I N S चक्रा खरीदेंगे, एस फोर हंड्रेड सिस्टम खरीदेंगे, ठीक है, Kamov two double two sixty utility helicopters खरीदेंगे, फ्रिगेट्स खरीदेंगे, तो ये सारी डील ऑलरेडी हो चुकी हैं। तो अपने आप में ये बहुत बड़ी परेशानी है। परेशानी क्या है कि अभी वॉर चल रही है और हम अगर ये डील करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर देखो पहले तो ये डील हो भी नहीं पाएगी। ये ब्रह्मोस मिसाइल आपको दिख रहा होगा जिसको रशिया इंडिया दोनों ने मिलकर बनाया। डील क्यों नहीं हो पाएगी? दिक्कत ये आ रही है कि दोनों कंट्रीज में जब लड़ाई चल रही है तो डिफेंस सप्लाई नहीं हो पाएगी, हमारे पास वो सामान आ नहीं पाएगा, और सामान आया तो उधर से यूएस सैंक्शन लगा देगा कि इतना कुछ होने के बाद भी रशिया से हम लोग सामान परचेज कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद ये तो हो गई रशिया और इंडिया की बात। उसके बाद यूक्रेन और इंडिया की बात करते हैं तो यूक्रेन भी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है हमारे लिए। देखो यूक्रेन ने भी बहुत सारे सामान को एक्सपोर्ट किया है, बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट दिए हैं। इनका एक बहुत बड़ा ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं A N thirty two aircraft. ये हमने बहुत सारे विमान इसके खरीदे हैं यूक्रेन के। अब उनको अपग्रेड करने की आवश्यकता है तो वो अपग्रेड प्रॉपर हो नहीं पा रहे हैं और आने वाले टाइम पर भी काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी उसको अपग्रेड करने में, जैसे जैसे रिलेशन खराब हुए हैं रशिया यूक्रेन के। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई। प्लस ये जो सैंक्शन है जो कि अभी लगाए गए हैं, देखो सैंक्शन रशिया के ऊपर लगे हैं जिसकी वजह से हमारे ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा, हमारे पास प्रॉपर सामान आ नहीं पाएगा, हमें प्रॉब्लम हो सकती है। हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा चाइना पाकिस्तान है, हमारे पास प्रॉपर डिफेंस सप्लाई हो नहीं पाएगा। उसके बाद यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, हम लोगों ने अभी फिलीपींस के साथ डील करी है, हम लोग अभी 375 मिलियन डॉलर्स का ब्रह्मोस मिसाइल को एक्सपोर्ट करेंगे फिलीपींस को, उसके अंदर रुकावट आ सकती है। प्लस यूएस हमारे ऊपर काटसा के सैंक्शन लगा सकता है। तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ऐसा बताया गया। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने चर्चा की थी amendment to the two zero two zero zero two flag code of India. यहाँ पर देखो एक फ्लैग कोड है, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया 2002, यहाँ पर फ्लैग को लेकर सारे रूल्स एंड रेगुलेशन मेंशन्ड है कि फ्लैग ऐसा होना चाहिए, फ्लैग का यूज यहाँ पर होना चाहिए, फ्लैग का गलत यूज ना हो, फ्लैग का डिसरिस्पेक्ट ना हो। ठीक है, तो अभी क्या हुआ, इसके अंदर अमेंडमेंट, इसके अंदर बदलाव किया गया। बदलाव करके क्या बोला गया है तो आपको ध्यान रखना है, बदलाव होके यहाँ पर एक चीज ऐड हो गई, यहाँ पर वो ऐड क्या हुई है मैं आपको दिखाता हूँ, वो ये हुआ है। तो फ्लैग कोड 2002 2002 के अंदर बदलाव किया गया। बदलाव करके केंद्र सरकार ने अप्रूव कर दिया है कि अब जो नेशनल फ्लैग्स होते हैं, हमारा इंडिया का फ्लैग जो है, ये पहले तो देखो ये एक तरीके से पॉलिस्टर वाले नहीं हुआ करते थे। लेकिन अब क्या हो गया, बोला गया कि इसके अंदर इस अमेंड इस रूल के अंदर अमेंडमेंट करते हुए बोला कि अब नेशनल फ्लैग जो है वो मशीन मेड पॉलिस्टर के भी बन जाएंगे, तो पॉलिस्टर वाले फ्लैग को भी हम लोग इंपोर्ट करेंगे और उनको मैन्युफैक्चर करेंगे। तो ये बेसिकली यहाँ पर बोला गया और इसको अप्रूव किया गया। ठीक है, इतिहास अगर हम लोग देखें तो जो भारत का फ्लैग है इसको सब, सबसे जो पहला फ्लैग था, सबसे पहला फ्लैग अडॉप्ट किया गया है। यहाँ पर जो फर्स्ट नेशनल फ्लैग है जो सबसे पहले बार अडॉप्ट किया गया था 7 अगस्त 1906 में अडॉप्ट किया गया था। और पहला फ्लैग पता है कैसा दिखता था हमारा, ऐसा, ठीक है, जिसमें ग्रीन, येलो और रेड कलर था। उसके बाद फ्लैग ऐसा आया, फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से हमारे पास हमारा जो आज का टाइम पर ओरिजिनल फ्लैग देखने को मिलता है। लेकिन जो ये ओरिजिनल वाला फ्लैग था तो ये ध्यान रखना, जो इंडिया का फ्लैग है वो अडॉप्ट किया गया था हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मीटिंग चल रही थी तब 22 जुलाई 1947 में हमारे फ्लैग को अडॉप्ट किया गया था। ठीक है, उसके बाद फ्लैग कोड 2002 के बारे में मैंने आपको बताया। इस फ्लैग कोड के अंदर बताया गया है कि भाई आप लोग जो झंडा है उसका प्रॉपर यूज करोगे। ठीक है, यहाँ पर जो पब्लिक और प्राइवेट यूज में कैसे कैसे रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे, सरकारी यूज में क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे फ्लैग को लेकर, ये सारी बातें लिखी गई हैं। तो इसके अंदर बदलाव कर दिया गया। पहले जो फ्लैग है वो खादी का बनता था, वोवन वूल हाथ से बुनाई करके यहाँ पर फ्लैग्स को बनाया जाता था। बट अब यहाँ पर क्या है, देखो पहले यहाँ पर फ्लैग्स को इंपोर्ट करना, मशीन से बना हुआ फ्लैग हम बैन कर चुके थे। अब इसके अंदर बदलाव कर दिया, बदलाव करके बोला कि बिल्कुल अब हम लोग यहाँ पर पॉलिस्टर फ्लैग्स को भी अलाउ कर रहे हैं और इसको अप्रूव कर रहे हैं, तो इंडिया के अंदर इसका इंपोर्ट भी होगा, प्लस इसको हम लोग यहाँ पर मैन्युफैक्चर भी करेंगे। क्लियर हुआ? तो फ्लैग रूल्स के बारे में आप लोग समझ गए हो। देखो यहाँ पर बताया गया फ्लैग रूल्स को लेकर काफी सारे एक्ट आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एक एक्ट का नाम है क्या, prevention of insult to national honour act. उसके बाद यहाँ पर ये जो एक्ट है इसका सेक्शन 2 क्या बोलता है कि जब भी आप लोग कोई नेशनल फ्लैग हो गया या हमारे भारत का संविधान हो गया, ठीक है, तो अगर इसका डिसरिस्पेक्ट करते हो, इसको फाड़ते हो, इसको जलाते हो या फिर ऐसा कुछ करते हो, तो इसकी वजह से यहाँ पर आपको सजा हो सकती है, जेल हो सकती है यहाँ पर 3 साल की और फाइन लग सकता है या फिर जेल फाइन दोनों हो सकता है। तो ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस वगैरह लगाए गए हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने कोणार्क सन टेम्पल के बारे में चर्चा करी है। कोणार्क सन टेम्पल की जब हम बात करते हैं तो कोणार्क सन टेम्पल में अभी सोलर एनर्जी की थ्रू यहाँ पर क्या करने वाले हैं, यहाँ पर पावर का यूज़ करेंगे, मतलब सोलर एनर्जी की पावर का यूज़ करेंगे। ये आर्टिकल पब्लिश हुआ था। तो कोणार्क सन टेम्पल के बारे में आप लोग काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ाई थी, आपको इस प्रकार से टेम्पल के ऊपर नक्काशियाँ देखने को मिलेंगी, ठीक है। एग्जैक्टली आपने ये पिक्चर कहीं देखा होगा, कहाँ पे, 10 के नोट पर। 10 के नोट पर जो यहाँ पर ये बना हुआ है ये आपको कोणार्क सन टेम्पल का देखने को मिलेगा। कोणार्क सन टेम्पल के बारे में बात करें तो टेम्पल लोकेटेड है ईस्ट ओडिशा में, जो पुरी शहर है वहीं पर आप आपको पास में आपको देखने को मिलेगा। इस टेम्पल को बनाया गया था थर्टीन सेंचुरी में किंग नरसिम्हा देव वन के थ्रू, ठीक है। ये टाइम पीरियड था 1238 एडी से लेकर 1264 एडी के बीच में। जो ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी थी यहाँ पर वो जानी जाती थी रुदी गंगा के नाम से और परिचय गंगा के नाम से, तो ध्यान रखना। ये जो टेम्पल है ये टेम्पल को डिजाइन किया गया कोलोसल चैरियट के शेप में, मतलब रथ के शेप में। आप यहाँ पर ये पिक्चर देख पा रहे होंगे, इस पिक्चर में नीचे यहाँ पर ये चक्र बने हुए हैं, ठीक है। तो ऐसा लग रहा है यहाँ पर ये रथ है पूरा का पूरा, तो रथ के शेप में यहाँ पर इस टेम्पल को बनाया गया है। ये टेम्पल सन गॉड को, सूर्य देवता को डेडिकेट किया गया, ये भी ध्यान रखना। इस टेम्पल का ये मतलब इस टेम्पल हम लोग को ये बताता है कि जो कलिंगा आर्किटेक्चर है वो अपने आप में एक बहुत अल्टीमेट लेवल पर पहुंचा था, क्योंकि ये जो टेम्पल है वो कलिंगा आर्किटेक्चर के फॉर्म में बना हुआ है।
इस टेंपल को UNESCO world heritage site declare किया गया 1984 के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आपको चक्र देखने को मिलेंगे, ठीक है, ऐसा बोला जाता है यहाँ पर ये जो चक्र है ये अलग अलग चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। बारह व्हील्स हर तरफ आपको देखने को मिलेगा, बारह व्हील्स इधर बारह व्हील्स उधर, तो टोटल चौबीस व्हील हैं जो कि बोला जाता है चौबीस घंटे को यह कोई बताता है। तो यहाँ पर अलग अलग बातें यहाँ पर बोली जाती हैं। उसके बाद ओडिशा में ये टेम्पल है, ओडिशा के अंदर आपको और भी अलग अलग टेम्पल देखने को मिलेंगे, Jagannath temple, Tara Tarini, Udayagiri and Khandagiri caves, उसके बाद लिंगराज टेम्पल भी देखने को मिलेगा। ये जो आर्किटेक्चर है ये सन टेम्पल का, सॉरी हाँ वही कह लो सन टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल, तो इसका आर्किटेक्चर आपको कलिंगा आर्किटेक्चर देखने को मिलता है। कलिंगा आर्किटेक्चर में क्या होता है, यहाँ पर दो बड़े बड़े मतलब हॉल्स आपको देखने को मिलेंगे, एक टावर बनता है और एक हॉल बनता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जो टावर होता है उसको डेवला बोलते हैं और जो हॉल होता है उसको जगमोहन बोलते हैं। ये वाला पिक्चर देखो, यहाँ पर जो टावर आपको दिख रहा है ये ड्यूअल है और ये जो ये वाला स्ट्रक्चर है जगमोहन कहलाता है। तो इस प्रकार से टेम्पल था आज के टाइम पर, ये तो जो ऊपर की चीज़ें थोड़ी सी गिर सी गई हैं इस टेम्पल की। क्लियर हुआ। अगले आर्टिकल में हमने प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना के बारे में चर्चा की थी। अभी क्या है, जो जन औषधि केंद्र है उसको बढ़ावा देने के लिए हम लोग सात मार्च को जन औषधि दिवस सेलिब्रेट करेंगे, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला है, तो इसी वजह से ये चर्चा में था। जन औषधि स्कीम को लॉन्च किया गया था नवंबर 2008 में, तब से यहाँ पर इसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए और इसका नाम बाद में बदल दिया गया, प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना कर दिया गया। इसको इंप्लीमेंट करने वाली अलग अलग बॉडीज हैं, जैसे कि pharmaceutical medical device bureau of India इसको इंप्लीमेंट करता है। इसके फीचर क्या है, तो इसके फीचर ये है कि हम लोग जनौषधि केंद्र पूरे भारत में ज़्यादा से ज़्यादा केंद्र को बनाएं। हमारा टारगेट है 2025 तक हम लोग साढ़े दस हज़ार जो है जनौषधि केंद्र बनाने वाले हैं। जनौषधि केंद्र के अंदर क्या होगा, दवाइयाँ बहुत सस्ते में मिलेंगी, क्वालिटी वाली दवाइयाँ मिलेंगी जो कि डब्ल्यू एच ओ से खरीदी जाएंगी और प्रॉपर क्वालिटी वाली दवाइयाँ आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी, जिससे क्या होगा, दवाइयाँ सस्ते में एक अफोर्डेबल रेट में मिलेंगी, लोग यहाँ पर हर तरीके से इस दवाई को अफोर्ड कर पाएंगे। उसके बाद अगले आर्टिकल में मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन के बारे में हमने चर्चा की थी। अभी क्या हुआ है, टर्की ने मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन को एक्टिवेट कर दिया है। हुआ क्या, यूक्रेन ने, आप ये वाला मैप देखो, इधर टर्की नजर आएगा, एक मैप मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। एक मैप मैंने यहाँ पर यह लगा रखा है, इधर आपको ब्लैक सी दिख रहा है। ब्लैक सी के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज है, इधर यूक्रेन है, इधर रशिया है, इधर टर्की है, इधर जॉर्जिया है, इधर बुल्गारिया है, इधर रोमानिया है। तो टोटल छह कंट्रीज है जो कि ब्लैक सी के साथ अपने बॉर्डर को साझा करती हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये एक रास्ता है, इधर बीच में सी ऑफ मरमरा है। सी ऑफ मरमरा पिछले साल जून में चर्चा में था। क्यों चर्चा में था? क्योंकि यहाँ पर काफी काई वगैरह जम चुकी थी, एल्गल ब्लूम हो चुका था, ठीक है। यहाँ पर आपको एजेंसी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना क्या है, एजेंसी है। एजेंसी से जब इधर जाओगे तो इधर आपको ये दो रास्ते हैं, पतले पतले रास्ते हैं, यहां से जहाज निकलता है, फिर यहां से जहाज निकलता है। तो यूक्रेन ने यह बोला टर्की से, ये रास्ते बंद कर दो ताकि रशिया के जहाज अंदर ना पाए, क्योंकि रशिया ने क्या करा है, दुनिया भर में रशिया के जहाज घूम रहे हैं, सभी जहाज को वापस से बुलाया यहाँ पर ब्लैक सी के अंदर। रशिया ने बोला सारे जहाज को बुलाओ यहाँ पर, और बुला लिया है, और यहाँ से अटैक करेंगे यूक्रेन के ऊपर।
तो अभी क्या हुआ, यूक्रेन ने बोला टर्की से भाई यहाँ पर, क्योंकि आप मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन के अंदर टर्की के पास पावर है कि कोई वॉर अगर हो रही है तो उसको रोकने के लिए जो टर्की है वो यहाँ पर रोक लगा सकता है, जहाज को अंदर नहीं जाने देगा, ठीक है। तो ये दोनों स्ट्रेट बंद कर सकता है। तो ये दोनों स्ट्रेट कौन कौन से हैं ध्यान रखना, दोनों का नाम मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये एक बोस्पोरस, ये वाला जो स्ट्रेट है ये बोस्पोरस स्ट्रेट है और ये वाला है डार्डेनेलिस स्ट्रेट। तो ये, ये डार्डेनेलिस हुआ, ये बोस्पोरस हुआ। तो जहाज यहाँ पर एजेंसी से गुजरता हुआ इस स्ट्रेट से निकलकर, इससे स्ट्रेट से निकलकर ब्लैक सी में पहुंचेगा। लेकिन यहाँ पर टर्की इसको बंद कर दे तो ये अलाउ नहीं किया जाएगा। तो टर्की के पास पावर है, वो किसके अंदर पावर है, मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन के अंदर पावर है। तो मॉन्ट्रेक्स कन्वेंशन क्या होता है, I hope आप लोग इसको समझ गए होंगे। उसके बाद कुछ शॉर्ट न्यूज ऐड करी थी हमने। पार्टिसिपेटरी नोट के बारे में डिस्कशन किया था। पार्टिसिपेटरी नोट क्या होता है, ये पिक्चर से मैंने आपको काफी अच्छे से समझाया था। देखो पार्टिसिपेटरी नोट के माध्यम से कोई बाहर का व्यक्ति हमारे स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकता है, तो आप कहोगे वैसे भी इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन अगर वो व्यक्ति चाहे कि मैं सेबी से रजिस्टर नहीं होना चाहता, ठीक है। देखो क्यों क्या होता है, अगर किसी बाहर के व्यक्ति को अगर हमारे इन्वेस्टमेंट कर, हमारे इन्वेस्टमेंट करना, मान लो यहाँ पर व्यक्ति ए है, इसको इन्वेस्टमेंट करना है इंडिया में, तो इसको पहले सेबी के साथ, securities exchange board of India के साथ रजिस्टर करना होगा। सेबी क्या करता है, हमारे पूरे स्टॉक मार्केट को देखता है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, सेबी के साथ रजिस्टर होना होगा, फिर उसके बाद यहाँ पर ये कुछ इन्फोसिस और वगैरह के शेयर्स वगैरह उठा सकता है। क्लियर हुआ? जब तक रजिस्टर नहीं होगा तब तक ये शेयर यहाँ पर स्टॉक को परचेज नहीं कर पाएगा। तो ये अगर चाहे, मतलब इसका मन है कि यार मैं सेबी के साथ रजिस्टर नहीं होना चाहता, मैं ऐसी स्टॉक को परचेज करना चाहता हूं, तो ये कर सकता है। कैसे? तो बीच में एक बैंक आ जाएगा, जैसे मान लो यहाँ पर H S B, H S B C ये बैंक आ गया, लेकिन ये बैंक जो है ये सेबी से रजिस्टर होगा, ठीक है। अब ये बाहर का व्यक्ति ये ए है, ये क्या करेगा, ये पैसा दे देगा इस बैंक को और बोलेगा कि मेरे लिए टीसीएस, इन्फोसिस किसी के शेयर परचेज करके दे दो। तो ये बैंक क्या करेगा, इसके बिहाफ में ये बैंक शेयर उठाएगा, शेयर उठाने के बाद यहाँ पर परचेज कर लेगा और इस व्यक्ति को पार्टिसिपेटरी नोट दे देगा कि आप ये पार्टिसिपेटरी नोट रखो। तो पार्टिसिपेटरी नोट यहाँ पर आ जाएगा इसके पास, बाकी शेयर का जो भी वैल्यू ऊपर नीचे होता रहेगा वो वैल्यू यहाँ पर इसको मिलता रहेगा, ठीक है। ये पार्टिसिपेटरी नोट होता है, I hope आप लोग क्लियर हो चुका होगा। तो ये जो बैंक है ये सेबी रजिस्टर्ड होता है, ठीक है, जिसको हम लोग एफ आई आई बोलते हैं। एफ आई आई मतलब होता है financial sorry foreign institutional investment investor. तो यहाँ पर इसके माध्यम से अगर कोई व्यक्ति चाहे तो से बिना सेबी का रजिस्टर हुआ हुआ अपना यहाँ पर सामान प्रोवाइड करवा सकता है। क्लियर हुआ। उसका स्वेज कनाल के बारे में चर्चा की गई थी। स्वेज कनाल में क्या हुआ है, रिसेंटली इजिप्ट ने इसके प्राइस को बढ़ा दिया है, ट्रांसपोर्टेशन फीस जो है वो बढ़ा दी है। स्वेज कनाल क्या है, तो यहाँ पर एक कनाल आपको देखने को मिलेगा। स्वेज कनाल अफ्रीका और एशिया को सेपरेट करता है। रेड सी से निकलना है तो इस कनाल के माध्यम से निकलकर आप मेडिटेरेनियन सी में पहुंचते हो। जो ये स्वेज कनाल है, यहाँ पर एक जहाज भी अटक गया था, आपको पता होगा, पहले खबर काफी ज्यादा चर्चा में थी। अब हुआ क्या है, यहाँ पर इजिप्ट के कंट्रोल में है, अब ये जहाज यहाँ से निकलेगा तो कुछ फीस लगती है, कुछ चार्ज लगता है, तो उस उस चार्ज को अभी बढ़ा दिया गया बारह परसेंट से, सॉरी टेन परसेंट से, और बोला जाता है दुनिया भर का ट्रेड जो है बारह परसेंट का ट्रेड यहीं से होता है। तो अगेन यहाँ पर इजिप्ट ने इसके प्राइसेस बढ़ा दिए हैं, इसी वजह से काफ़ी चर्चा में आया। उसके बाद इन क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो, ये क्वेश्चंस मैंने आप लोग के लिए लगा दिए हैं।
अगले आर्टिकल में हमने चर्चा की थी यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट असेंबली के बारे में। यहाँ पे आप देख पाओगे बिजनेस स्टैंडर्ड का आर्टिकल है। अभी हुआ क्या है, United Nation environment assembly end हुई है, ठीक है, एंड हुई है तो मतलब ये पांचवी बार, मतलब आप कह सकते हो पांचवी असेंबली, पांचवी बैठक हुई थी जो कि खत्म हो चुकी है, जिसमें इन्होंने फोकस किया है कि हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करेंगे। इनका मेजर मकसद यह है कि हम लोग एनवायरनमेंट की तरफ बढ़ेंगे। हमारे टोटल सत्रह गोल्स है, दो हज़ार तीस तक हम लोग को अचीव करना है। तो इन्होंने बताया कि भाई एनवायरनमेंट के लिए क्या क्या करना चाहिए। तो एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग जब बात आती है तो दुनिया की सबसे बड़ी बॉडी जो है, जो कि एनवायरनमेंट को लेकर डिसीजन लेती है, वो आपको यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली ही देखने को मिलती है। इस बॉडी के अंदर, इस बॉडी को बनाया गया था जून दो हज़ार बारह के अंदर, ध्यान रखना। एक कॉन्फ्रेंस चल रहा था यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस, जिसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं United Nation Conference on Sustainable Development के टाइम पर इसको बनाया गया, जिसको हम लोग as a Rio plus twenty के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ध्यान रख सकते हो इसके बारे में। आगे बात करते हैं इस रिपोर्ट के फाइंडिंग्स के बारे में हम बात करें तो इसने क्या क्या बोला, मतलब इस बैठक के अंदर इस असेंबली की फाइंडिंग्स के बारे में बात करें तो इस बैठक ने पहली चीज बोली है प्लास्टिक पोल्यूशन को खत्म करना है। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक पोल्यूशन अपने आप में बहुत बड़ा खतरा है। इसी वजह से जो दुनिया भर के मिनिस्टर्स हैं इन्होंने यहाँ पर इंटर गवर्नमेंटल निगोशिएटिंग कमेटी को बनाया। ये कमेटी क्या करेगी, प्लास्टिक पोल्यूशन को खत्म करेगी, ठीक है। ये जो इंटर गवर्नमेंटल निगोशिएटिंग कमेटी है ये अपना काम स्टार्ट करेगी दो हज़ार बाईस से और दो हज़ार चौबीस तक प्लास्टिक को खत्म करेगी, ठीक है। अब ये प्लास्टिक को क्यों खत्म किया जा रहा है, क्योंकि प्लास्टिक अपने आप में बहुत बड़ा खतरा है। जब आप सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में बात करते हो तो अगर यहाँ पर प्लास्टिक की लाइफ लाइफ साइकिल के बारे में बात करें तो प्लास्टिक बैग जो है वो बीस साल तक एनवायरनमेंट में ऐसी पड़ा रहता है। प्लास्टिक का कप तीस साल तक, जो टूथब्रश है वो पाँच सौ साल तक एनवायरनमेंट में ऐसी पड़ा रहेगा, वो डिकम्पोज नहीं होगा, ठीक है। सालों निकल जाएंगे, वो प्लास्टिक ऐसी पड़ा हुआ है और जहरीले गैसेस को छोड़ रहा है, टॉक्सिकनेस को यहाँ पर एनवायरनमेंट में रिलीज कर रहा है, जिससे हमारा एनवायरनमेंट बर्बाद हो रहा है। तो इसी प्लास्टिक प्रोडक्शन को कम करने के लिए, प्लास्टिक को रोकने के लिए यहाँ पर डिसीजन लिया गया, क्योंकि इस प्लास्टिक की वजह से लगभग बहुत सारे हमारे ओशन में, पानी में, समुद्र में रहने वाले जानवर हैं जो कि बुरी तरह से अफेक्ट हो रहे हैं। एक डेटा यहाँ पे बोला गया लगभग ग्यारह मिलियन टन जो प्लास्टिक वेस्ट है वो हर साल ओशन के अंदर फ्लो होता है, ठीक है। ग्यारह मिलियन टन प्लास्टिक वेस्ट यहाँ पर फ्लो होता है ओशन में, और ये दो हज़ार चालीस तक ट्रिपल हो सकता है, ऐसा भी यहाँ पर बताया गया। तो इसी वजह से रिकमेंडेशन है कि प्लास्टिक को कम किया जाए। इसको कम करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कम करने के लिए हम लोग रीयूजेबल प्लास्टिक का यूज़ कर सकते हैं, मतलब ऐसी प्लास्टिक जिसको वापस से यूज़ किया जाए या फिर रिसाइकिल कर लिया जाए। इससे क्या होगा, हमारी सरकार के पास पैसा ही बचेगा, नया प्लास्टिक प्रोड्यूस नहीं होगा, एनवायरनमेंट में ज़्यादा प्लास्टिक बढ़ेगा नहीं, प्लस जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है वो भी कम होता हुआ नजर आएगा। उसके बाद इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स दो हज़ार बाईस के बारे में हमने चर्चा करी है। इंडिया की जो रैंक है इसमें इंप्रूव हुई है। इंडिया की रैंक यहाँ पर आप कह सकते हो पहले इंडिया की स्कोर थर्टी एट पॉइंट फोर परसेंट था, वो बढ़कर थर्टी एट पॉइंट सिक्स परसेंट का हो चुका है इस इंडेक्स के अंदर में। कंट्री की रैंक यहाँ पर इंप्रूव हुई है, ऐसा बताया गया फोर्टी थ्री है पचपन में से।
और ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स क्या होता है? देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, मान लो आपने कोई इनोवेशन किया, कोई नया आविष्कार किया, ठीक है, अब उसके नए आविष्कार को एक प्रोटेक्शन देने के लिए क्या करना पड़ता है, उसको आपको प्रोटेक्शन देने के लिए एक नए नए चीज़ें को फॉलो करना पड़ेगा, नए नए रूल्स को यहाँ पर लेना पड़ेगा। जैसे कि आपने कोई बना लिया तो उस पर आप कॉपीराइट ले लोगे कि भाई इसको कोई कॉपी ना कर पाए, कॉपी कर लेगा तो आपको वहीं पे हौसला टूट जाएगा कि आप कुछ बनाओगे नए नए नया नहीं बनाओगे, ठीक है। अब नया नहीं बनेगा कुछ तो क्या होगा, इससे यहाँ पे आगे हमारे पास कोई ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। तो होता क्या है, यहाँ पर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की जब आती है, बात आती है तो उसमें patents, copyright, trademark, design rights, ये सारी चीज़ें आती हैं। आपने कोई सिंबल है, आपका कोई सिंबल चोरी ना कर ले उस पर ट्रेडमार्क ले लोगे, ठीक है, आपका कोई कंटेंट कॉपी ना कर ले उस पर कॉपीराइट ले लोगे। तो ये सारी चीज़ें होती हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में। तो अब ये पे जो इंडेक्स है वो कैसे तैयार होता है कि मतलब दुनिया भर में जो कंट्रीज हैं, किस कंट्री के अंदर सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग ये रूल्स एंड रेगुलेशन देखने को मिलते हैं इस प्रॉपर्टी राइट्स को लेकर, किस कंट्री के अंदर सबसे अच्छी तरीके से ये इंपॉर्टेंट ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पॉलिसीज होती हैं, तो यहाँ पर इसके बेसिस पर इसको तैयार किया जाता है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था, चंडीगढ़ ने डिमांड करी है राज्यसभा सीट की, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल था। चंडीगढ़ का जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है, इन्होंने बोला कि भाई आर्टिकल 80 को अमेंड करो, आर्टिकल 80 के अंदर बदलाव करो। क्यों? क्योंकि जो आर्टिकल 80 हमारे संविधान का, वो क्या बात करता है, आर्टिकल 80 बात करता है किस चीज को लेकर, जो हमारा राज्यसभा के बारे में सारा कॉम्पोजिशन है कि कौन कौन से स्टेट से कितने कितने लोग राज्यसभा के अंदर बैठेंगे, ठीक है, और प्लस प्रेसिडेंट कितने लोगों को चुनेंगे, तो वो सारा कॉम्पोजिशन आर्टिकल 80 के तहत बताया गया है। तो आर्टिकल 80 के अंदर बदलाव करके चंडीगढ़ क्या कर सकता है, चंडीगढ़ कह सकता है कि हमारा भी एक मेंबर कहां पर बैठना चाहिए, राज्यसभा के अंदर बैठना चाहिए। देखो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। देखो होता क्या है, मुद्दा क्या है, आज आपको टोटल 8 यूनियन टेरिटरीज देखने को मिलेंगी। 8 में से 3 यूनियन टेरिटरी ऐसी हैं, कौन कौन सी, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर और national capital territory of Delhi. 3 ऐसी यूनियन टेरिटरी हैं जिनका रिप्रेजेंटेशन आपको राज्यसभा में देखने को मिलता है। अदरवाइज बाकी सारी जो यूनियन टेरिटरीज है इनका राज्यसभा में रिप्रेजेंटेशन नहीं है। लोकसभा में रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा लेकिन राज्यसभा में रिप्रेजेंटेशन नहीं होता। तो चंडीगढ़ चाहता है मैं इसी कैटेगरी में आऊं, यहां पर चौथा मेंबर मैं बनूं जहां पर मेरा राज्यसभा के अंदर रिप्रेजेंटेशन हो। तो यहां पर मना किया गया बेसिकली, अभी तो बहुत मुश्किल है ऐसा हो जाए, तो ये इसकी डिमांड उठ रही है, इसी डिमांड को लेकर चर्चा की गई। और ये जो डिमांड उठाई गई इसमें यहाँ पर एक प्राइवेट मेंबर बिल जारी किया गया है। प्राइवेट मेंबर बिल के जरिए यहाँ पर बोला गया चंडीगढ़ चाहता है एक सीट लेना राज्यसभा के अंदर। प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है, जब कोई ओपोजिशन पार्टी यहाँ पर बिल लेकर आती है उसको प्राइवेट मेंबर बोल सकते हो, और रूलिंग पार्टी जो बिल लेकर आती है उसको पब्लिक बिल बोलते हैं। जो बिल है, अब यहाँ पर पब्लिक बिल बहुत आराम से पास हो जाता है, प्राइवेट मेंबर बिल आराम से पास नहीं हो पाता, अप्रूव नहीं हो पाता। पब्लिक बिल अगर पास ना हो पाए तो सरकार को रिजाइन करना पड़ जाता है, क्योंकि यहाँ पर सरकार लोकसभा से बिल पास नहीं करवा पा रही है, तो उसके लिए सरकार यहाँ पर किस बात की बैठी है, तो रिजाइन कर सकती है। बट प्राइवेट बिल में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि फर्क नहीं पड़ा, वो सत्ता में है ही नहीं, अपना बिल लेकर आ रहे हैं, ठीक है। अब जब पब्लिक बिल होता है, पब्लिक बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए सात दिन पहले नोटिस जारी करना पड़ता है, प्राइवेट बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पर एक महीना पहले नोटिस जारी करना पड़ता है।
अगले आर्टिकल में हमने बात की थी एक्सरसाइज धर्म गार्डियन 2022 के बारे में। तो इंडिया जापान के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री अभ्यास ये हुआ है, स्टार्ट हो चुका है बेलागवी के अंदर, ध्यान रखना। एक ज्वाइंट मिलिट्री अभ्यास है जिसका नाम है एक्सरसाइज धर्म गार्डियन। ये अभ्यास इंडिया और जापान के बीच में है, ध्यान रखना, इंडिया और जापान के बीच में होता है। 27 फरवरी से 10 मार्च तक ये चलने वाला है। कहाँ पर? बेलागांव या बेलागवी। तो बेलागांव ये आपको एरिया देखने को मिलेगा जो महाराष्ट्र कर्नाटका के बीच का एरिया है, ठीक है। ये एरिया डिस्प्यूटेड रीजन भी है, वैसे तो कर्नाटका के अंडर में आता है, लेकिन महाराष्ट्र यहाँ पर इसकी डिमांड करता है कि हमारे अंडर में आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बोलने वाले लोग मराठी हैं और महाराष्ट्र बोलता है कि जब भाषा के, भाषा के आधार पर तेलंगाना टूटा है तो इसको भी टूट जाना चाहिए, ये जो हिस्सा है महाराष्ट्र के अंडर में आना चाहिए, इसको लेकर विवाद रहता है। तो यहीं पर अभ्यास हो रहा है, ध्यान रखना, ठीक है। तो एक्सरसाइज धर्म गार्डियन के अंदर क्या होगा, इंडिया और जापान के यहाँ पर आप देख पाओगे जो एयरफोर्स है वो आएंगी, ठीक है। इंडिया और जापान के यहाँ पर जो लोग हैं बेसिकली, सॉरी, जो इंडिया और जापान की जो यहाँ पर जो हमारी फोर्सेस होंगी वो आएंगी और वो आपस में यहाँ पर एक अभ्यास करेंगे। अभ्यास बेसिकली जो किया जाएगा इसमें एक मेजर रोल यहाँ पर यह रहने वाला है कि जो आतंकवाद है उससे कैसे लड़ा जा सकता है। तो दोनों कंट्रीज की जो आर्मी है वो आतंकवाद को खत्म करने के लिए यहाँ पर आपस में अभ्यास करेंगे, काफ़ी कुछ सिखाएंगे एक दूसरे को, जिससे रिलेशन और डेवलप होंगे, ठीक है। प्लस इंडिया जापान के बीच में और भी अभ्यास होते हैं। देखो इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएस, ये चारों कंट्रीज क्वाड के अंदर आती हैं। क्वाड के बीच में एक अभ्यास होता है जिसका नाम है मालाबार एक्सरसाइज, ध्यान रखना। प्लस इंडिया जापान की नेवी के बीच में एक अभ्यास होता है जिसको हम लोग जिमेक्स बोलते हैं। प्लस इंडिया और जापान की एयरफोर्स के बीच में अभ्यास होता है जिसको शिन्यू मैत्री के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर हुआ ना? उसके बाद कुछ क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हो, ये क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं। तो यहाँ पर आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, एक एक आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। क्लियर हुआ ना? इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने इस लेक्चर को समाप्त। काफ़ी वीडियो लेंदी हो चुका है, लेकिन काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने आपको समझाया, इसी वजह से वीडियो लेंदी हो गया। कोई बात नहीं, चीज़ें आप रिवाइज कर पाओगे। मिलते हैं आप लोग उस नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।